Yes, can we start? Good afternoon everyone. It's 2:35, 5 minutes का ग्रेस पीरियड मिला है आपको। बैच शेड्यूल थी 2:30 से शुरू होने की। चलिए, flight is ready for departure, fasten your seat belts and the journey will begin now. हाथ में पेन, होठों पे मुस्कान और दिमाग के ताले को खोल दीजिए और एकदम अटेंटिव रहना है आपको। नेक्स्ट वन एंड हाफ आवर्स ये जर्नी बहुत अच्छी होने वाली है, तो एकदम अटेंटिव रहिए। ईयरफोन लगा लीजिए या कोई डिस्टर्ब कर रहा है अगर छोटा भाई बहन तो उससे बोलिए कि वो भी क्लास कर ले आपके साथ, अभी से सीख जाएगा कॉर्पोरेट वर्ल्ड के बारे में। एम आई ऑडिबल? मैं बहुत कुछ बोल रहा हूं पर क्या मैं, लोग मुझे सुन पा रहे हैं? Let me see the reply in the chat box. Am I audible? क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? बताइए, वरना मुझे बाहर आके आपके घर आके पूछना पड़ेगा। Am I audible? Yes, ready everyone? Okay, so we are here to discuss about the Companies Act 2013। Basics discuss करने वाले हैं आज हम। The historical background, the administrative machinery, कि हमारे कंपनीज एक्ट को कैसे एडमिनिस्टर किया जाता है। तो basically these fundamentals are to be discussed today. तो आज जो भी मैं पढ़ाऊंगा वो आपके CA Final, CMA Final level तक आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, सीएस प्रोफेशनल लेवल तक पीछा नहीं छोड़ेगा। So today's class is very important because all basics are to be learned today. First of all, I want the layout. Somnath ji layout ready कर दीजिए। Okay, रनिंग नोट्स लिखते रहिएगा और this PPT has been circulated in the various WhatsApp groups where you people are already there, as well as in, in the mobile app this PPT is has been added to your course, and this PPT is also in the app. App में, website में आप, अ, PPT section में जाएंगे तो बेसिक क्लास की PPT आपको मिल जाएगी। ठीक है, आप मेरे से दूर जरूर हैं, स्पेशली जो लोग मोबाइल ऐप के थ्रू लाइव क्लास कर रहे हैं या यूट्यूब के थ्रू, बट आपको एकदम वर्चुअल कनेक्शन अच्छा रखना चाहिए। जैसे एकलव्य, जो मैंने पहले भी हमेशा कहा था, बिना द्रोणाचार्य के प्रेजेंस के भी वो भी धनुर्विद्या में उतना ही निपुण था, वैसे ही आप मेरे बिना भी उतने ही निपुण हो सकते हैं। सो बी अटेंटिव, और अगर कुछ क्वेरी हो तो क्लास के बाद भी आप मुझे ऑडियो क्वेरी भेज सकते हैं। मेल करने में आलस आ जाता है तो कई बार लगता है मेल से क्वेरीज का उतना अच्छे से एड्रेस लोग नहीं कर पाते, तो बेटर होगा हम और आप एक दूसरे के आवाज के थ्रू भी क्वेरी को एड्रेस कर सके। रेडी? सबसे पहले if you see the screen, यहां कुछ हिस्ट्री दिख रहा है, but this is not a history paper, but एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जानना बहुत जरूरी है कि हमारे देश में जो कंपनीज एक्ट आज के दिन आप जो सुनते हैं, companies act, the companies act 2013, ये एक्ट आने के पहले भी हमारे देश में कंपनीज के लिए बहुत सारे दूसरे एक्ट्स भी थे, जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आपको ईयर याद नहीं करना, पहले तो ये सुकून आपको दे दूं, this is not a history paper, but 2013 के बाद भी हमारे एक्ट में अमेंडमेंट्स आते जा रहे हैं। कोई भी अमेंडमेंट क्यों आता है? ऑफ कोर्स फॉर बेटरमेंट, कि देखा जा रहा था कि पब्लिक के लिए या कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लिए ये चेंजेस लाने से इन्वेस्टर का बेटर प्रोटेक्शन हो पाएगा, एथिक्स ज्यादा फॉलो हो पाएगी, बेटर कॉर्पोरेट गवर्नेंस हो पाएगा। तो हर अमेंडमेंट और हर चेंज के पीछे कोई अच्छा उद्देश्य छुपा होता है। ओके, तो इसी अच्छे उद्देश्य की बात करते हुए आप देख रहे हैं कि 2013 कंपनीज एक्ट 2013, स्लाइड्स दिख रहे होंगे, ऑब्जर्व करिए अच्छे से बिना बात किए कि कंपनीज एक्ट 2013 के बाद भी आप देखोगे 2015 में, 2017 में भी अमेंडमेंट्स आए हैं और कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 जो आपको लेटेस्ट यहां पर दिख रहा है, ये भी आपके सिलेबस को बहुत बड़ा इंपैक्ट करेगा। अगर कोई लेट ज्वाइन किया हो, अभी अभी ऐप में घुसा हो, मैं रिपीट कर दूं कि अमेंडमेंट से जो मेन एक्ट है companies act 2013, please listen carefully, ये आज भी हम जो कहेंगे कंपनीज एक्ट 2013 बोलेंगे। सर ये नहीं, नाम चेंज हो गया, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 आ गया। सर मैं जब आ, छोटे लेवल पर था, क्लास 12 में भी मेरे स्कूल के टीचर बोलते थे द कंपनीज एक्ट 2013, अब तो स्कूल के टीचर्स भी कंपनीज एक्ट 2020 बोलेंगे। No, that is still the Companies Act 2013। What you are seeing, ये जो अमेंडमेंट्स होते हैं ये इसी एक्ट के अंदर कुछ कुछ चीजों में चेंजेस ले आते हैं। तो ये वाला जो अमेंडमेंट है ये भी आपके सिलेबस को इंपैक्ट करेगा और ये भी किस उद्देश्य से किया गया है कि बिजनेस और अच्छे से चल सके, ease of doing business, business houses को रिलैक्सेशन है। बहुत सारे चीजों के लिए हमारे कंपनीज एक्ट में पहले इम्प्रिजनमेंट, जेल हो जाया करता था, तो अब हर चीज के लिए जेल नहीं होगा। बहुत सारी चीजों से जेल का जो अंजाम होता था वो हटा दिया गया है, इम्प्रिजनमेंट को डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है बहुत सारे ऑफेंसेस को। तो पहले ये आपको क्लियर होना चाहिए कि आपके सिलेबस में द कंपनीज एक्ट 2013 ही बोलोगे है, क्योंकि लोग दो चीज का मतलब नहीं समझते हैं। तो मैं उस दो अल्फाजों को अभी यूज करने वाला हूं, आप मुझे बताइएगा कि what do you understand difference between the word repeal and amendment. Please note carefully, there are two words, repeal and amendment. तो आपको ये बता दूं, अच्छे से एग्जाम्पल दिया हुआ भी है, लिखा हुआ भी है, तो आज आपको लिखने का कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि इंडियन एजुकेशन सिस्टम में एक प्रॉब्लम कि आपसे बच्चे बोर्ड से कॉपी करते रह जाते हैं। ये आपका बोर्ड है, यहां पर कॉपी करके पहले सब चीजों को स्टोर करिए, हैंडराइटिंग प्रैक्टिस बाद में घर में भी होती रहेगी। एंड ऑफकोर्स मैं भी आपको बहुत सारी चीज अपने साथ टेस्ट के द्वारा लिखवाऊंगा।
Companies Act 1956 was repealed, यानी वो जड़ सहित उखाड़ कर फेंक दिया गया था और फिर एक नया कंपनीज एक्ट 2013 जो हमारे और आपके बीच में आज भी चल रहा है, यानी 1956 वाला एक्ट रिपील हुआ था, यानी कंप्लीट ऑब्लिटरेशन, एक शब्द बोलते हैं, it's complete obliteration of the whole act. This is Companies Act 2013 जो है वो रिपील हो गया था। बट ये जो आप देख रहे हैं अमेंडमेंट, ये उसी एक्ट के अंदर 2013 वाले एक्ट के अंदर अमेंडमेंट हो रहा है, पूरा एक्ट रिपील नहीं हुआ है। ये बेसिक चीज नहीं जानने से कई लोग फिर वो अफवाह फैला देते हैं, अब तो नया कंपनीज एक्ट आ गया है। अपने बिल्डिंग में कोई ट्वेल्व कर रहा होगा, वो भी जब बिजनेस स्टडीज में कंपनीज एक्ट 2013 बोलेगा तो उसको आप you know बताओगे नहीं नहीं नहीं, अब तो नया कंपनीज एक्ट 2020 पढ़ना है तुमको, 2013 क्यों बोल रहे हो? वो ही आपको बता देगा। अगर यूट्यूब में मेरा वीडियो देखा है, आप ही के सर ने बताया है, रिपील का मतलब टोटल ऑब्लिटरेशन, पूरा हट गया एक्ट। पर ये जो अमेंडमेंट एक्ट है ये रिपीलिंग नहीं होता है, ये चेंजेस लाता है in the existing main act के अंदर ही चेंजेस लाया जा रहा है। और ये चेंज जो लाया गया मैंने बताया था ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए, पैंडमिक के सिचुएशन से हम गुजर रहे थे 2020 में, तो हम चाहते थे सब कंपनीज को थोड़ा रिलैक्सेशन मिले, उनके डायरेक्टर्स को रिलैक्सेशन मिले। तो चेंज का कारण आप समझ पा रहे हैं? जस्ट अ मिनट, अगर पेन ड्राइव भी कर रहे हो, मोबाइल ऐप भी कर रहे हो, तो थपथपाओ अपने को, चलो उठो, सो के मत देखो, बहुत फर्क पड़ता है जब आप ऐसे रीढ़ की हड्डी सीधा करके पढ़ाई करते हैं तो चीजें बदल जाती हैं। रेडी एवरीवन? ओके, तो रिपील एंड अमेंडमेंट का फर्क आपने देखा। सर एक चीज बताइए कि कोई भी लॉ बनता है तो आपने बता दिया, रीजंस बता दिया, ease of doing business is one of the reasons, and globally internationally जो बड़ी देशें हैं जैसे यूके, यूएस, <coughs> यहाँ क्या फॉलो हो रहा है, Singapore, they are also doing a very good business. तो हम हमारे देश को भी उस लेवल पर लेकर आना चाहते हैं, इसलिए लगातार ये चेंजेस आते रहते हैं और इसको हमें बहुत स्वागत करना चाहिए इन चेंजेस का। सर एक बात बताइए, आपने शब्द तो यूज कर दिया द कंपनीज एक्ट 2013, और आज मेरे को पता भी चल गया रिपील अलग शब्द है एंड अमेंडमेंट अलग शब्द है, और क्या कारण से ये अमेंडमेंट्स आते हैं ये भी हम समझ गए। Can anyone in the batch tell me a word which I am going to use? That word is, look at the screen everyone, delegated, full screen, legislation. क्या कोई मुझे इस शब्द का मीनिंग बता सकता है? Delegated legislation, layout. Delegated legislation in the chat box. Can anyone tell me what is the meaning of this word? Anyone doing CMA, CA?
डेलीगेटेड लेजिस्लेशन शब्द से क्या समझते हैं आप? एक बच्चा पूछे सर कंपनी का मतलब क्या होता है? ये बचपन से आप सुनते आए हैं। फर्म एंड कंपनी का मेन फर्क पता है ना सर? फर्म में पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, क्रेडिटर्स उनको पर्सनली पकड़ सकते हैं। बट कंपनी में, कंपनी में shareholders are not personally liable towards creditors. Company is a separate entity distinct from shareholders. ये पक्का सुना होगा स्कूल कॉलेज में भी कि कंपनी एक बॉडी कॉर्पोरेट है। सर बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब? सर उसकी सेपरेट एंटिटी होती है। सर आ, उसका मतलब कंपनी अलग, शेयर होल्डर्स अलग। कल को अगर कोई कंपनी फ्रॉड करती है, सत्यम नाम की कंपनी ने आपने सुना था, सहारा केस सुना था, तो सत्यम ने बड़ा स्कैंडल हुआ था, तो क्या उसके शेयर होल्डर्स को मारने लग जाएंगे क्रेडिटर्स? वो रामालिंगा राजू डायरेक्टर्स करते हैं यूजुअली बड़ा फ्रॉड। तो याद रखिएगा कंपनी एंड शेयर होल्डर्स अलग है। Understood everyone? तो मेरा क्वेश्चन था व्हाट इज डेलीगेटेड लेजिस्लेशन? कोई लिख रहा है बच्चा? कोई नहीं लिख रहा है? कोई बात नहीं, हम बताएंगे आपको। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का मतलब क्या होता है, या इसी का और एक नाम होता है, वो भी याद रखिएगा। It is also known by another name, subordinate legislation. दोनों शब्द लिख लेना कॉपी में कि हमारा जो कंपनी लॉ है ना, हमारे भारत का जो कंपनीज एक्ट है और कंपनी के जो फीचर्स और होते हैं वो बहुत बेसिक से लास्ट में आपको फिर से बता दूंगा, जो आपने बचपन में सुन रखा है। इट्स अ बॉडी कॉर्पोरेट, इसकी परपेचुअल सक्सेशन होती है, मेंबर्स मर भी जाएं तो भी जब तक है सूरज चांद कंपनी का अस्तित्व बरकरार रहेगा। ये सब सुना होगा ना ज्ञान आपने, लिमिटेड लाइबिलिटी। पर अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि एक वर्ड जो आपको टैक्स टीचर्स भी पढ़ाएंगे, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन शब्द का मतलब जल्दी बताओ। अच्छा मैं बताने वाला था, सुनिए। डेलीगेटेड मतलब कि आपने जिम्मेदारी किसी को सौंपी है, डेलीगेट की है। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का मतलब होता है कि हमारा जो एक्ट है ना, हमारा जो एक्ट है वो पार्लियामेंट बनाता है। ये शायद सभी जानते हैं कि बिल्स जो हैं कैसे पेश होते हैं पार्लियामेंट में, दोनों हाउस फिर पास कर देते हैं मेजॉरिटी से, उसके बाद प्रेसिडेंट की साइन होती है और फिर जब नोटिफाई हो जाता है ऑफिशियल गैजेट में, उस दिन से पूरे भारत को वो अप्लाई करता है। तो आपको पता है हमारा एक्ट कौन बनाता है? पार्लियामेंट। एक्ट बनाने के समय कितना तमाशा होता है, ऑपोजिशन वाले अपोज करते हैं, बहुत तमाशा होता है भारत जैसे देश में। तो एक्ट पार्लियामेंट बना दिया, चेंजेस लाना है तो भी क्या करना होगा, पार्लियामेंट के थ्रू ही आपको चेंजेस लाना पड़ता है, अमेंडमेंट्स भी आप पार्लियामेंट के थ्रू लाते हैं। तो what was seen in the 1956 Companies Act, मेरी बात ध्यान से सुन रहे हो, कंपनीज एक्ट 1956 में एक्ट के अंदर सारे लॉ के प्रोविजंस थे। मेरी बात ध्यान से सुनो, कोई लेट आया तो मैं बैकग्राउंड बता रहा हूं कि कंपनीज एक्ट 1956 में एक्ट के अंदर सारे के सारे प्रोविजंस एक्ट के अंदर होते थे, प्रोसीड्योर भी एक्ट के अंदर होता था।
और फिर उसको चेंज अगर करना होता था कोई प्रोसीड्यूरल चीज को तो पार्लियामेंट के थ्रू करना पड़ता था, बहुत चैलेंजिंग होता था। यानी लॉ जल्दी जल्दी चेंज ही नहीं आ रहा था। I am teaching since last 21 years, मैं 2001 से पढ़ा रहा हूं, और जब मैं खुद स्टूडेंट था और जब मैं 2012 तक, आप विश्वास करिए मेरी बुक्स में चेंजेस ही नहीं आता था, क्योंकि एक्ट ही चेंज नहीं होता था। पर 2013 के बाद बार बार फैशन की तरह एक्ट के प्रोविजंस भी बदल रहे हैं। So what did I see, what did all of us see? आपके जो सीनियर्स हैं या आपके जो पापा uncle C A C S C M A हैं, अब क्या देखा जा रहा है समाज में कि जल्दी जल्दी बदलाव आ रहा है, क्योंकि अब हम लोग डेलीगेटेड लेजिस्लेशन मॉडल फॉलो कर रहे हैं। एक्ट के अंदर सारे मेन प्रोविजंस डाल दिए गए हैं और प्रोसीड्योर जो होता है ना कि ये किया कैसे जाएगा। सपोज लिखा हुआ है इतने डायरेक्टर्स अपॉइंटेड है या कंपनी इनकॉर्पोरेट होगी ऐसे, पर जो प्रोसीड्योर ऑफ इनकॉर्पोरेशन है वो डाल दिया गया है एक्ट के अंदर। जो एक्ट है उसमें सिर्फ इनकॉर्पोरेशन की रिक्वायरमेंट को ब्रॉडली दे दिया, पर डिटेल्ड प्रोसीड्योर जो है वो रूल्स के अंदर दे दिया गया है। और ये रूल्स बनाने का पावर हमारे पार्लियामेंट ने, ओके, पार्लियामेंट बनाता है ना कंपनीज एक्ट, तो हमारा पार्लियामेंट ने ये रूल्स बनाने का जो पावर है, ये रूल्स बनाने का पावर दे दिया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को। हमारे यहाँ बहुत सारे मिनिस्ट्रीज हैं, तो ministry of corporate affairs rules बनाता है, एमसीए रूल्स बनाता रहता है एक्ट को इंप्लीमेंट करवाने के लिए। यानी एक्ट में लिखी हुई जो बातें हैं उनके इंप्लीमेंटेशन के लिए रूल्स बनाने का पावर किसके पास है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के पास है। सर, एक्ट पार्लियामेंट क्यों बनाता है कंपनीज एक्ट? क्योंकि ये यूनियन लिस्ट में मेंटेन्ड है। ये सिविक्स में पढ़ा होगा, देयर समथिंग कॉल्ड, अगर आपको याद आ रहा हो, union list, state list, concurrent list, powers है ना डिवाइडेड रहते हैं। और फिर कुछ ऐसे पावर्स होते हैं जिसपे both parliament and state can make a law, that is concurrent list. और फिर बाकी सारे पावर्स पार्लियामेंट के पास हैं। तो ये जो हमारा कंपनीज एक्ट है ये किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या सीख रहे थे, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का फायदा क्या हुआ, व्हाट वाज द फायदा, कि अब हम लोग बहुत डायनामिक लॉ से डील कर रहे हैं, चेंजेस हम लोग एनवायरनमेंट के अनुसार ला सकते हैं, और एक्ट के चेंजेस के लिए तो हमें थोड़ा पार्लियामेंट और में जाके वो सब करना पड़ता है तमाशा, और बहुत लंबा प्रोसेस है। रूल्स तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स जल्दी जल्दी चेंज कर सकता है। Is it fine everyone? तो अब मैं आपको इसी के द्वारा, अच्छा सबॉर्डिनेट क्यों बोला मैंने, इसी का और एक नाम है कि rules ministry of corporate affairs frame करेगा, but these rules can never go beyond the Companies Act. ये रूल्स कभी भी कंपनीज एक्ट के बियॉन्ड नहीं जा सकता। तो they are subordinate to the act, rules can never go beyond the act. तो आज जो बात बता रहा हूं ना, जब तुम सीएमए का प्रैक्टिस करोगे, सीए का प्रैक्टिस करोगे, सीएस की तरह एडवाइस करोगे, कई बार ऐसा होता है कि रूल्स एक्ट के बियॉन्ड जाते हुए आपको लग रहा होगा, तो आपको बेसिक याद रखना होगा। जब कोई किसी से डिबेट करते हो या आप गवर्नमेंट के पास किए हुए रूल्स को ही चैलेंज करते हो, तो बेसिक याद रखना होगा, rules can never go beyond the act. Is it fine? Okay. तो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन मॉडल का मतलब क्या है अपने आप को बता लो अभी से, अब लिखा भी होगा आज का डिस्कशन, और क्लास खत्म होते पीपीटीज को ऑब्जर्व करके खुद लिखोगे। Today we discuss the history, logic behind amendment, difference between repeal and amendment, ये याद करके लिखोगे। अभी लिखोगे तो डिक्टेशन होगा, और क्लास के बाद याद करके लिखोगे, फिर टेबल से उठोगे। पीपीटीज का हेल्प ले लेना, पर याद करके लिखना। एंड डेलीगेटेड लेजिस्लेशन मॉडल या सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन मॉडल का मतलब क्या होता है ये भी क्लियर हो गया आपको। यस सर, कि rules can not go beyond the act and rules are framed by ministry of corporate affairs. Sir तो एक बात बताइए मुझे कि हमारा जो कंपनी लॉ है, इसकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है, ये कुछ इस टाइप का लगेगा। लॉ लेजिस्लेशन वाला पार्ट पार्लियामेंट कर रहा है, एग्जीक्यूटिव वाला पार्ट यानी कि मिनिस्ट्री रूल्स बना रहा है, और इसके थ्रू फिर क्या होगा, वो चीजें इंप्लीमेंट होगी। और मिनिस्ट्री इसका ध्यान कैसे रखता है कि ये इंप्लीमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इंप्लीमेंटेशन के लिए ये दो बॉडीज जो है ना, रीजनल डायरेक्टर ये बॉडी है, ओके, मतलब बताऊंगा अभी, और आरओसी, इसको शॉर्ट में हम लोग बोलते हैं आरडी, इसको बोलते हैं हम लोग आरओसी, इसको एमसीए। तो रीजनल डायरेक्टर भारत में ना सेवन आरडी ऑफिसेज हैं, सात जगह आप गूगल करोगे नाम आ जाएगा। ऑफ कोर्स आपका होगा ही यहाँ पर, आप समझ रहे हो, चारों जोन में नॉर्थ वेस्ट साउथ ईस्ट, और उसके अलावा आपके तीन और हैं। ओके, तो there are seven RD offices. Okay, ROC offices almost every state में, मैंने नॉट इन ऑल स्टेट्स बोला क्योंकि कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां दो तीन स्टेट के बीच में, पांच छह स्टेट के बीच में एक आरओसी है, specially in the north eastern part of India. Sir तो आरओसी और रीजनल डायरेक्टर क्या करते हैं बताता हूं। हायरार्की दिख रहा है, तो आरओसी तो बहुत सारे हैं। तो आरओसी क्या करता है, अपने एरिया में उनका एक जुरिस्डिक्शन होता है, जैसे पुलिस स्टेशन का भी एक एरिया बांटा हुआ होता है, तो आरओसी अपने एरिया में देखता है कि कंपनी का कामकाज कैसे चल रहा है। कंपनीज जो हैं ऑनलाइन पीरियोडिकली बहुत सारे फॉर्म्स फाइल करती है एमसीए के वेबसाइट पर, बहुत फेमस portal है www.mca.gov.in। तो आरओसी क्या चीज देख रहा है? आरओसी देख रहा है अपने एरिया में, अपने जुरिस्डिक्शन में ये सब फाइलिंग वर्क और चेक कर रहा है, ठीक से कंपनीज फाइल वाइल कर रही है, वरना फिर नोटिस भिजवा देता है वो। एंड कंपनी उनके पास अपना सारा डेटा वेटा अपने एरिया में भेजती रहती है। आरडी क्या करता है? आरडी इज सुपरवाइजिंग आरओसीज। उनके एरिया में जो आरओसीज होता है उनके फंक्शनिंग को आरडी सुपरवाइज करता है। यानी आरडी ऊपर है, आरओसी नीचे है। RD is supervising the ROCs in their region. तो regional director is supervising ROCs in their region, ROC supervising and seeing the formalities का कंप्लायंस है, लॉ का कंप्लायंस, उनके जुरिस्डिक्शन में जो कंपनीज है, बहुत टाइप के कंप्लायंस होती है कंपनीज के। आप देखोगे annual filing, periodic filing, event based filing, so ये सब क्या होता है? कुछ कुछ चीजें हर साल जमा देनी पड़ती है, टाइमलाइन सीखोगे आप मेरे से। कुछ कुछ चीजें इवेंट कुछ होने से, आपकी कंपनी ने शेयर अलॉट किया, अभी तो मेरे को एंट्री झट से बता दोगे, पर वो अलॉटमेंट के इतने दिन के अंदर आरओसी को भी इन्फॉर्म करना पड़ता है ऑनलाइन फॉर्म जमा देकर। सर सारे फॉर्म्स ऑनलाइन हो गए हैं ना आजकल? हाँ, बट आप देखोगे कुछ कुछ फॉर्म्स कंपनीज को फिजिकली देना पड़ता है, कुछ कुछ बॉडीज को। मैं आरओसी की अगर बात कर रहा हूं तो हाँ, ब्रॉडली वी से दैट ये सारे फॉर्म्स क्या हो गए हैं, ऑनलाइन हो गए हैं। ऑनलाइन आप ऑनलाइन जमा दे देते हो, ई फाइलिंग, ई फाइलिंग बोलते हैं। तो अपने आप को पहले समझाओ, से मेरे संग आपको मार्किंग नहीं करना है, आ, और आप लिख भी रहे होंगे, कई लोग अगर वापस अपने हाथ से भी लिख रहे हैं रनिंग नोट्स, कि regional director is supervising ROCs, ROC is supervising the companies in their region. Okay, तो आरडी एंड आरओसी के थ्रू ये इंप्लीमेंट करवा देता है। सो एक्ट पार्लियामेंट बनाता है, एसीटी जो एक्ट है वो पार्लियामेंट बना रहा है। एक्ट का ही और एक नाम बोलते हैं लेजिस्लेशन, और एक कई बार बोलते हैं हम लोग इसको इनैक्टमेंट। तो ये पार्लियामेंट बनाता है। अब देखोगे एक्ट बन गया, और आप एक्ट के लिए आपको पता है दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट में आपको वो बिल पास कराना पड़ता है। सपोज कोई हाउस अभी छुट्टी में है या अभी मैटर डिस्कस नहीं हो पा रहा है, पर मैटर बहुत अर्जेंट है, हमें जल्दी से सारे कंपनीज के लिए लॉ लेके आना है, मैटर अर्जेंट है पर अभी हाउस ऑफ पार्लियामेंट सेशन में नहीं है या आप मैटर डिस्कस नहीं हो पा रहा है, तो टेम्पररी लॉ एक बार तो हम बना के रहते हैं। सो टेम्पररी लॉ, यस, ये president of India temporary law बना देगा और इस लॉ को, टेम्पररी लॉ को हम बोलते हैं ऑर्डिनेंस। ये तो क्लास टेन में मैंने पढ़ा है सिविक्स में। तो ऐसे कई बार रिसेंट पास्ट में हुआ है, ये ऑर्डिनेंसेस आए हैं, आपको दिख रहा होगा। ऑफ कोर्स ये एक लिमिटेड टाइम तक इनकी वैलिडिटी होती है, जो सिविक्स में भी आपने पढ़ा होगा। एंड ये सारे ऑर्डिनेंसेस रिसेंट पास्ट में आए थे, तो ऑर्डिनेंस भी लॉ का पार्ट होता है एंड ऑर्डिनेंस को यूजुअली फिर उन लोग बिल पास करवा के एक्ट के अंदर उसको ले आते हैं। यही देखा गया है इन सालों में। तो याद रखना, लॉ शब्द जब मैं बोलूं तो ऑफ कोर्स उसके अंदर ऑर्डिनेंस भी आ जाता है। लॉ शब्द के अंदर रूल्स एंड रेगुलेशंस भी आपको दिखने लगते हैं। तो रूल्स जो है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स बनाता है, याद रखिएगा। और ये क्यों बनाया जा रहा है? ताकि आपके एक्ट में लिखे हुए डिटेल्ड प्रोसीजर को इंप्लीमेंट कराया जा सके। एंड रीजनल डायरेक्टर आरओसी के ऊपर है, आरडीज सुपरवाइज कर रहे हैं आरओसीज को अपने रीजन में। तो हम पढ़ रहे थे, आप रनिंग नोट्स में लिखे होंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी।
एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी पढ़ रहे थे हम। ओके, हम पढ़ रहे थे एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी। आंखों में बस गया है ऑर्डिनेंस वर्ड, रनिंग नोट्स में लिखा होगा, जो बच्चे संग संग में भी लिखना चाह रहे हैं थोड़ा बहुत, because I have the habit when I attend a seminar. Sir आप कभी भी अटेंड करते हैं कोई क्लास, यस सेमिनार, मतलब हम लोग प्रोफेशनल्स के लिए अपडेशन के लिए सेमिनार्स होते हैं, तो मैं, मेरी लिखने की आदत है, तो जो लिख-, लिखना भी चाह रहे हैं they must write it, otherwise comfort के लिए ये सारी चीजें आपको वापस से मिलेगी, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारे एक्ट में ये दोनों चीज हमने देखा। अब कई बार एक और एक बॉडी का आप नाम सुनेंगे अभी, जिसका नाम है ट्राइब्यूनल, एनसीएलटी। ओके, एक और एक बॉडी का आप नाम सुनोगे, that is NCLT, national company law tribunal. ये ट्राइब्यूनल्स क्या होते हैं? कई एक्ट्स के अंदर हम लोग देखते हैं ये tribunals, they are not courts but they are like court, quasi बोलते हैं, क्वाजी जुडिशियल। तो इन लोग उस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर अगर कोई केस होता है तो उसको basically they pass judgments, they hear, they decide. अगर पर्टिकुलर एक्ट के अंदर कोई केस होता है तो ये ट्राइब्यूनल्स हैंडल करते हैं। तो हमारे कंपनी लॉ में भी आप लॉ पढ़ते वक्त मेरे से बहुत सारे सेक्शन सुनोगे जहां पे आपको लिखा मिलेगा get approval of tribunal, apply to tribunal and get their approval. तो ट्राइब्यूनल, देखिए कोर्ट का मतलब आप जानते होंगे क्या होता है सर, अदालत बोलते हैं। तो ट्राइब्यूनल इज नॉट दैट अदालत, ट्राइब्यूनल जो है they decide the cases related to companies act. यहाँ पे जो है एनसीएलटी, और ये हमारा जो एनसीएलटी है ये आप देखोगे आईबीसी एक बहुत फेमस एक्ट है, insolvency and bankruptcy code and many other acts को भी एनसीएलटी हैंडल करता है। तो NCLT is handling IBC code, companies act etcetera. Okay, तो अब आप देखो यहां पर हम लोग एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी पढ़ रहे थे और ध्यान से समझ रहे हैं इस रोल को। तो जुडिशरी बोलते हैं यहां पर एनसीएलटी डिस्प्यूट सुनता है और एनसीएलटी से खुश नहीं है तो उसका हायर बॉडी का नाम भी यहां पर दिया हुआ है, आप देखोगे national company law appellate tribunal, N NCLAT बोलते हैं, नेक्लैट, यानी एनसीएलटी से खुश नहीं होने से आप नेक्लैट के पास जा सकते हो, पक्का। एंड फिर यहाँ एक स्पेशल कोर्ट्स भी होते हैं, कुछ मैटर्स आपके लॉ में लिखा रहेगा कि अगर कोई क्रिमिनल मैटर्स है कंपनी लॉ के अंदर तो वो स्पेशल कोर्ट सुनता है, तो वो of course they are separate sections about it. पर आज अभी तक क्या हुआ है, अगर कोई लेट ज्वाइन किया है, फुल पेज टुवर्ड्स मी, तो अभी तक हमने क्या देखा, कोई अगर मेरे को बता सके, sir our companies act is a delegated legislation model. फिर हमने समझा डेलीगेटेड लेजिस्लेशन और सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन का मतलब, हाँ या ना, जल्दी बताओ, पक्का। आज हमने ये भी देखा कि हमारे कंपनीज एक्ट में चेंजेस आते रहते हैं, but there is difference between repeal and amendment. Second, third, the administrative machinery, जहां लेजिस्लेशन देखा हमने, जहां पे एक्ट है, ऑर्डिनेंसेस हैं, रूल्स भी होते हैं, एंड एग्जीक्यूटिव में RD and ROC and judiciary में NCLT, NCLAT and special courts. एकदम क्लियर है पिक्चर।
पक्का पूरे सिलेबस में ही आएगा। तो ये पहले सबको क्लियर है, जो भी कोर्स आप कर रहे हो स्ट्रक्चर क्लियर क्लियर है, कंपनीज में चेंजेस कैसे आते रहते हैं ये भी क्लियर है आपको। यस सर। तो अगर कोई लेट ज्वाइन किया हो तो यहां तक हमने कंपनी का स्ट्रक्चर देखा है। सर एक चीज बताइए, ये जो आरडी है, आरओसी है, ये क्या है सर? ये इंडिविजुअल्स होल्ड करते हैं। ये ऑफिस में कोई सपोज मिस्टर एक्स आरडी होगा तो RD and ROC are individuals. और आपको एक प्रैक्टिकल चीज बताता हूं, प्रैक्टिकल चीज क्या है, फुल पेज वंस। प्रैक्टिकल चीजें ये हो रही हैं कि ये जो आरडी है ये एक ऑफिस नहीं होता, ये एक आदमी नहीं होता यूजुअली, बुक्स में आपको नहीं मिलेगा। अगर मैं वेस्ट बंगाल की भी बात करूं तो वेस्ट बंगाल में भी आप देखोगे यहां पर आरओसी, अपने मैंने बोला एक आदमी रहेगा आरओसी ऑफिस में, बट एक्चुअली व्हाट हैपन्स, यहां पर बहुत सारे आरओसीज अलग अलग पोस्ट क्रिएट कर दिया जाता है। असिस्टेंट आरओसीज बना देंगे, डेप्यूटी आरओसी बना देंगे और फिर आपस में फंक्शन डिवाइडेड रहता है। यानी basically what is the issue like कि दे वांट दैट एक आदमी के लिए वर्कलोड बहुत ज़्यादा होगा तो आरओसी के अंदर ही वो तीन चार हायरार्की आप, आपस में क्रिएट कर देते हैं। आरडीज को भी हेल्प करने के लिए बहुत सारे पोस्ट फिर क्रिएटेड रहते हैं, वरना आपको लगेगा एक अकेला आदमी हेड कैसे सब कुछ कर रहा है। तो प्रैक्टिकली आप देखोगे दैट मतलब ये एक नहीं है, इसके अंदर तीन चार पोस्ट यूजुअली क्रिएटेड रहते हैं, assistant ROC, deputy ROC, so these type of things you find here. Is it okay everyone? Ministry of corporate affairs में भी बहुत सारे आप देखोगे आ, लोग इन्वॉल्व रहते हैं, secretary of MCA, joint secretary, assistant secretary, office bearers. तो ये बैकग्राउंड आपको एग्जाम में नहीं पूछता है, बट एकदम पिक्चर क्लियर क्यों होना चाहिए? कल को आपने आपके कंपनी को कोई नोटिस आएगा तो आपको पता रहेगा मुझे किसके पास अप्रोच करना है, किससे जाके भी आप मिल सकते हैं बैक ऑफिस में। सर आजकल आप बोले ना सब ऑनलाइन होता है, ऑनलाइन होता है but physical back office ROC के हैं। कई बार आपको आरओसी के फिजिकल ऑफिस भी जाना पड़ सकता है, तो ऐसा नहीं है कि फिजिकल ऑफिस ही हट गया है, सब कुछ ऑनलाइन हो गया। ऑनलाइन है, आप जमा दे रहे हैं, जो इंटरफेस आपको नजर आ रहा है portal पर, but there are back offices too, physical offices हैं आरओसी के। कैलकाटा में कहाँ है, एनीवन नोज? कैलकाटा में फुल पेज, कैलकाटा में कहाँ है आरओसी ऑफिस? क्या किसी को पता है? चैट बॉक्स में देखो कोई आंसर आता है क्या? Where is the ROC office in Calcutta? Please check, सोच के बताओ, याद करके मुझे। कैलकाटा में कहाँ है? निजाम पैलेस, यस, कैलकाटा में निजाम पैलेस में है, रिमेंबर। ओके, तो आप देखोगे आरओसी में आ, आपको देखोगे जनरली ये जो एमसीए में जो ऑफिसर्स रहते हैं वो आप वो इंडियन कॉर्पोरेट लॉ सर्विस वाले ऑफिसर्स रहते हैं एंड वो बहुत सारे फंक्शंस को करते हैं। कैलकाटा में अभी आज के दिन मिस्टर साहू आरओसी हैं, मिस्टर रेड्डी असिस्टेंट आरओसी हैं, मिस्टर जी महेश भी असिस्टेंट आरओसी हैं, मिस्टर मोहित कुमार भी असिस्टेंट आरओसी हैं एंड मिस्टर गोकुलनाथ भी असिस्टेंट आरओसी है। तो ये जो ज्ञान आपने सुना होगा कभी कोई से, आरओसी एक आदमी होता है, बट आरओसी के संग अलग असिस्टेंट आरओसी बहुत सारे क्रिएट कर देते हैं, वरना अकेला बंदा बेचारा बहुत लोड में आ जाएगा, प्रेशर में आ जाएगा। ओके एवरीवन, तो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी एकदम क्लियर है everyone, how it is functioning layout once again. ये पूरे बैच को क्लियर है कि एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी क्या है, आरडी क्या है, ये सबको क्लियर है। ट्राइब्यूनल एंड कोर्ट का फर्क समझ गए। ओके, एक चीज बताओ मेरे को, चलिए चैट बॉक्स में पूछता हूं किसको पता है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स और कोई एक दो कानून बताओ जिसको रेगुलेट करता हो, एक दो और कानून बताओ, फुल पेज वंस, जल्दी, एक दो और कानून बताओ, जल्दी बताओ, बाहर आना पड़ेगा, लोग सो गए। उठ भैया, कौन सो रहा है? मुझे सब दिख रहा है, मैं अंतर्यामू यामी हूं, आंख बंद करता हूं, पता लगा लेता हूं। उठो। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स और कौन से कानून को रेगुलेट करता है? Let me know which other laws are regulated by Ministry of Corporate Affairs. Chat box में लिखा है क्या बच्चा कोई? Anyone has written which other laws are regulated? Which other laws are regulated by ministry? Anyone? जल्दी बताओ। Which other laws are regulated by the ministry? LLP Act, very good, Harsh, very good. LLP Act, anyone else? IBC code भी, okay, IBC code भी Ministry of Corporate Affairs regulate कर रहा है। तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स बहुत सारे लॉ को रेगुलेट कर रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देखेंगे। एलएलपीज को रेगुलेट ऑफ कोर्स करता है, कंपनीज को करता है, आरओसी भी एलएलपीज को रेगुलेट करती है, अपने एरिया के एलएलपीज को, limited liability partnership, very good. तो ये हम लोग देख रहे थे बैकग्राउंड क्लियर। तो कोई अगर कॉपी मेंटेन कर रहा हो, मैं वापस बोल दूं तो आपने क्या लिखा? We discussed the history, the reason behind amendment, repeal and amendment का डिफरेंस, एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी, ये चार चीजें हमने डिस्कस किया है। History, reason, difference between appeal and amendment and administrative machinery बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, स्ट्रक्चर भी देखा है। भारत में मैंने बोला कि प्राय हर स्टेट में आरओसी है, एक एक आरओसी है प्राय हर में, क्योंकि कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में चार पांच मिला के एक आरओसी है। एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि भारत के दो स्टेट्स ऐसे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, बाद में भी काम आएगा। भारत के दो स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर उन एक स्टेट के अंदर दो दो आरओसी है। Can anyone tell me the name in the chat box? Try Harsh please.
Can anyone tell me the name? YouTube वाले लोग भी जब देख रहे होंगे, भारत के दो आरओसीज कौन से हैं जहां एक ही स्टेट के अंदर दो दो आरओसी है, मुझे बताइए। Two states where there are two ROCs, in each state there are two ROCs. Yes, anyone? कोई लिखा है बच्चा? दो स्टेट ऐसे कौन से हैं भारत के, जल्दी बताइए। यस, वो दो स्टेट कौन से हैं? वो दो स्टेट हैं तमिलनाडु एंड महाराष्ट्र। तमिलनाडु एंड महाराष्ट्र वो दो स्टेट हैं। एक बच्चे ने लिखा है दूसरे जगह पर, तमिलनाडु एंड महाराष्ट्र दो स्टेट्स हैं, वहां पे एरिया बांटा हुआ है कि तमिलनाडु का ये वाला एरिया इस आरओसी में है, कुछ और एरिया और एक आरओसी में है। Tamil Nadu and Maharashtra are two states which have two ROCs each. पक्का? तो अब हम लोग क्या सीखने वाले हैं, नेक्स्ट चीज बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, ध्यान से सुनना। लेआउट ये चेंज कर लेना सोमनाथ, अभी भी पेंडिंग है। Challenge, circular can be challenged. Okay, ध्यान से देखिएगा, ये चैलेंज्ड होगा। चलिए अब एक कुछ आपको और इंटरेस्टिंग चीजें सिखाता हूं। सो कंपनीज एक्ट में 2013 में आप दिख रहे हैं कितने सेक्शंस है, 1 से 470। अब इन सेक्शंस के अंदर भी और कई बार ऐड होते जा रहे हैं बीच बीच में। अभी रिसेंटली जब कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 आया था तो प्रोड्यूसर कंपनी बोलकर एक पूरा चैप्टर हमारे कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट में जुड़ा था। That is your chapter number 21A। So what is chapter समझाऊंगा अभी। चैप्टर 21A प्रोड्यूसर कंपनी बोलकर एक नया चैप्टर इंट्रोड्यूस हुआ है। ये मेरे बुक का या इंस्टीट्यूट के बुक के चैप्टर की बात नहीं हो रही है, this is chapter 21A producer company का बोलकर हो रहा है। Okay, so there are 470 sections. Sir सारा पढ़ना है क्या मुझे 470 सेक्शंस? गुड न्यूज, सारा आपको नहीं पढ़ना है, आपको इस सारे के सारे नहीं पढ़ने हैं। रिमेंबर दिस, आपको इनमें से आपके कोर्स में अलग अलग कोर्स में अलग अलग रेंजेस लिखा रहता है, वो सेक्शन नंबर्स पढ़ना है। इसमें शेड्यूल्स है, एक शेड्यूल आप सबने सुना है, what is that schedule? Schedule number 3, all of you know that schedule 3। हाँ हाँ, वो अकाउंट्स टीचर आपको सिखाते हैं, तो शेड्यूल 3 सब जानते हैं, but there are schedules. Schedules act का ही पार्ट होता है, ताकि एक्ट में कुछ चीजें कई बार ऐसी लिखी रहती है, सुन के रखिए। सीएसआर सुना होगा आपने, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज। तो सीएसआर के लिए सपोज आपकी कंपनी आ, कुछ आ, क्या बोलता हूँ उसको, इरेडिक पॉवर्टी इरेडिकेशन प्रोग्राम कुछ कर ले रही है, या आपकी कंपनी स्वच्छ भारत अभियान जो आया था ना उसमें खर्चा कर रही थी, तो ये सीएसआर के अंदर कवर्ड होता है। तो सीएसआर जब हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर, उसमें लिखा रहता है एज मेंशन्ड इन शेड्यूल 7, तो वहां लिस्ट ऑफ आइटम्स दिया हुआ है ब्रॉडली कि यही आइटम में अगर आप खर्चा करेंगे तो उसको माना जाएगा कि आपकी कंपनी ने अपनी सीएसआर की जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कुछ कुछ कंपनीज पर, वो डिस्चार्ज की है। तो सीएसआर का लिस्ट कहाँ दिया हुआ है? शेड्यूल 7 में। तो वैसे ही अलग अलग जगह आपको अलग अलग शेड्यूल्स में अलग अलग मैटर लिखा रहता है, वो सेक्शन के अंदर रेफरेंस रहता है। तो शेड्यूल भी एक्ट का ही पार्ट है। सर ये सेक्शंस क्यों बनाते हैं हम लोग? सेक्शंस अगर नहीं होता तो आप ही सोचिए, अगर सेक्शन नहीं होता, आज अपना इजी होता है, कुछ इतना इजी हो जाता है कुछ चीज खोजना। सर डायरेक्टर्स का सेक्शन है, अच्छा ये देख लेते हैं इस पोर्शन में। अगर आपको पता नहीं होता कि शेयर होल्डर्स मीटिंग की बात कहाँ है, डायरेक्टर्स मीटिंग की बातें कहाँ है लॉ वाली, तो आपको पूरा लॉ पढ़ पढ़ के बार बार निकालना पड़ता। तो सेक्शन नंबर्स हमारे इजी रेफरेंस के लिए बनते हैं लॉ के अंदर, जो हेल्प हो जाता है कि जो मैटर है उस मैटर को आप देख सकते हैं। चैप्टर्स ब्रॉडली टॉपिक वाइज चैप्टर्स है, तो देर आर अराउंड 29 चैप्टर्स, और ये भी एक नया ऐड हो गया चैप्टर 21A प्रोड्यूसर कंपनी। जैसे ऑडिटर्स का एक अलग चैप्टर है, फिर उसके अंदर बहुत सारे सेक्शंस हैं। सर रूल्स कहाँ होते हैं? सेक्शंस जब हम लोग पढ़ते हैं ना तो उसके अंदर कई बार आप लिखा हुआ आएगा, अब आप बड़े हो रहे हो सीखोगे, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। तो ये जो वर्ड है ना एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, ये रूल्स में सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करता है, and central government here means ministry of corporate affairs. Okay, तो सेक्शंस क्यों बनते हैं आपके रेफरेंस के लिए? चैप्टर्स, जैसे ऑडिटर्स का एक चैप्टर के अंदर सारे सेक्शंस है, इनकॉर्पोरेशन के सारे पॉइंट्स एक चैप्टर के अंदर है। Schedules are also part of the act. Rules implement करवाता है इन प्रोविजंस को, एमसीए बनाता है। अब देखो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स कई चीजें बीच बीच में नोटिफिकेशन लाता रहता है, तो एमसीए नोटिफाई करता है यानी अनाउंस करता है लीगली चीजों को ऑफिशियल गैजेट में। ये गवर्नमेंट का एक पेपर होता है जिसको हिंदी में बोलते हैं भारतीय राजपत्र। तो गवर्नमेंट ऑफिशियल गैजेट में चीजों को अनाउंस करता रहता है। तो गवर्नमेंट जब ऑफिशियल गैजेट में चीजों को अनाउंस करता रहता है, रिमेंबर, तो इसको बोलते हैं नोटिफिकेशंस। सर इनको मानना है क्या? यस, दे आर बाइंडिंग। जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, प्राइवेट कंपनी वर्ड सुना आप लोग, उनको एमसीए का नोटिफिकेशन है, बहुत सारी चीजों उनको कंप्लाई नहीं करनी पड़ती। वैसे आप मेरे से एक दिन पढ़ोगे स्मॉल कंपनी, इनमें भी बहुत रिलैक्सेशंस है। स्मॉल कंपनी का तो डेफिनेशन भी चेंज हुआ था फर्स्ट फरवरी 2021 को, जो इफेक्टिव फर्स्ट अप्रैल से हुआ था बेसिकली, बट फर्स्ट फरवरी को एक नोटिफिकेशन आया था कि स्मॉल कंपनी जो आप बचपन में पढ़े होंगे ना कि हाँ जिसकी पेड अप कैपिटल 50 लाख क्रॉस ना हो एंड टर्नओवर 2 करोड़ क्रॉस ना हो, फर्स्ट फरवरी 2021 में अगर नहीं पढ़ा तो आप सुनोगे, पर एक ट्रेलर बता रहा हूँ। स्मॉल कंपनी जिसकी पेड अप कैपिटल अब 2 करोड़ क्रॉस ना हो एंड टर्नओवर 20 करोड़ क्रॉस ना हो, वो भी स्मॉल कंपनी है अगर वो प्राइवेट कंपनी ये नए वाले फिगर्स को सेटिस्फाई कर दे। और डिटेलिंग है, पर आप समझ रहे हैं कि ये नोटिफिकेशन जब आता है तो हमें फिर चेंजेस एक्ट के अंदर उसको संग में करके पढ़ना पड़ता है। फिर कई बार एमसीए ना सर्कुलर लाता है कोई चीज को क्लैरिफाई करने के लिए कि मेरे इस, इस चीज का, इस चीज को लेकर कई अलग-अलग प्रैक्टिस फॉलो हो रही है, तो एमसीए का सर्कुलर आता है। तो सर सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन में क्या फर्क है? सर्कुलर कोई चीज को क्लैरिफाई करने के लिए आता है एंड आए हुए सर्कुलर्स को कई बार फिर चैलेंज कर देते हैं प्रोफेशनल बॉडीज। और जैसे पैंडेमिक सुना आपने, कोविड के समय बहुत सारे एमसीए के सर्कुलर्स आए थे, तो एक सर्कुलर को चैलेंज कर दिया गया था और फिर फाइनली एक डिसीजन आया, बट मैं अभी उसमें नहीं जाऊंगा बिकॉज अभी आप जानते नहीं है प्रोविजंस के बारे में। तो circulars can be challenged but notification can not be challenged, it's final. मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि हर सर्कुलर को चैलेंज करना है, but there are some circulars जिनको चैलेंज भी किया जा सकता है। और डिसीजंस कोर्ट और ट्राइब्यूनल के आते रहते हैं, स्पेशल कोर्ट्स और ट्राइब्यूनल के, तो उनसे फिर केस लॉज बन जाता है। तो अब नया चीज हम लोग आज क्या सीखे, जो लोग कॉपी भी मेंटेन कर रहे हैं, सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन का difference, okay. And MCA note orders भी पास करता है कोई चीजों को लेकर, अगर एक्ट में प्रॉब्लम हो रही थी तो उन डिफिकल्टीज को रिमूव करने के लिए ऑर्डर्स भी पीरियोडिकली आते रहते हैं। बट ब्रॉडली एक्ट में 470 सेक्शन है ब्रॉडली। अब उसके अंदर भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। सेक्शन चीज अलग है, अभी पढ़ोगे और आप देखोगे सेक्शन, सपोज यहां मैं लिखता हूं कोई एक सेक्शन नंबर, कोई भी सेक्शन नंबर, सेक्शन 3 ब्रैकेट 1 बोलते हो ना तुम, इसको बोलते हैं हम लोग सब सेक्शन। सेक्शन 3 ब्रैकेट 2, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, सब सेक्शन 2। और एक हम लोग बोलते हैं, देखोगे आप बहुत फेमस चीज है, सेक्शन 3 ए, सेक्शन 10 ए। ये सेक्शन 3 और ये 3 ए अलग है, याद रखना, they are different, they are not same sections. 3 subsection 2 and 10 A different है। पहले 3 सबसेक्शन 1 एंड 3 ए आर डिफरेंट, पर 3 सबसेक्शन 1 एंड 3 सबसेक्शन 2 रिलेटेड हैं आपस में। सर ये अब क्या बोल रहे हैं मुझे समझ में नहीं आया। अच्छा आता हूं अभी समझाता हूं। तो पहले ये क्लियर हो गया, sections, chapters, rules, all these things are clear to everyone. अब आप देखोगे कि सब सेक्शन क्या होता है, या सर मैंने तो एक सुना है, बचपन में भी पढ़ा है, कभी डेफिनेशंस जब पढ़ते हैं सेक्शन 2 और उसके ब्रैकेट में जो पॉइंट्स होते हैं, मतलब नंबर होता है, उसको क्लॉज बोलते हैं। यस, डेफिनेशंस के सेक्शन नंबर 2 डेफिनेशंस यूजुअली प्राय हर सेक्शन में वही होता है, वहां जो ब्रैकेट में होता है उनको हम लोग बोलते हैं क्लॉज, ओके। और ये वाले हैं सेक्शंस एंड सब सेक्शंस।
सर तो टेल मी, सबसेक्शन और क्लॉज के बीच में क्या डिफरेंस है? अगर कोई पूछे आपको तो सबसेक्शन में क्या होता है कि वो सारे मैटर्स आपस में सेम टॉपिक से रिलेटेड हैं, ओके। बट क्लॉज में क्या होता है, वहां पे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स डिस्कस होते हैं। आप जब सेक्शन 2 मेरे से पढ़ोगे डेफिनेशंस, वहां मैनी डेफिनेशंस हैं आपस में, अलग अलग टॉपिक। आप एमडी भी पढ़ोगे, मैनेजर भी पढ़ोगे, स्मॉल कंपनी, होल्डिंग कंपनी, यानी कि सेक्शन 2 के अंदर जो क्लॉजेज हैं वो आपस में रिलेटेड नहीं है, they are independent and different. But section 3 में जो क्लॉजेज आ रहे हैं वो उसी से रिलेटेड, अगर ओपीसी की बात है सेक्शन 3 में तो उसी से रिलेटेड बातों को आप पढ़ते हैं सेक्शन 3 में। तो सब सेक्शन एंड क्लॉज आज क्लियर हो रहा है, चीज बहुत इंटरेस्टिंग था। एंड ये 3A अलग चीज है। तो आज हमने ये भी पढ़ा, apart from the administrative machinery repeal and amendment के बाद हमारे कंपनीज एक्ट में बहुत सारे चैप्टर्स हैं, कितने सेक्शंस हैं। अमेंडमेंट एक्ट आने के बाद ये चैप्टर 21A बोल के ऐड हुआ है प्रोड्यूसर कंपनी में। हमारे पास शेड्यूल्स हैं और, uh, सर्कुलर्स, नोटिफिकेशंस एंड, uh, ऑर्डर्स, ये सब के बीच में डिफरेंसेस क्या होता है ये भी देखा है हमने। एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज मैंने बोला था, आजकल ई फाइलिंग होता है, ये पूरे सिलेबस में बार बार काम आएगा, ध्यान से फुल पेज करो एक बार। जिनके पास पीपीटी नहीं है वो इस पेज का इमेज जरूर उतारना। सर, अ, मोबाइल से कैसे एक्सटर्नली भाई बहन कोई दूसरे रूम में होंगे, आवाज़ दीजिए। तो ई फाइलिंग में आप देखोगे फॉर्म नंबर्स आएंगे बहुत सारे, कुछ कुछ बहुत फेमस होंगे, याद करना होगा। दे आर अल्फा न्यूमेरिक, जैसे कि एग्जाम्पल देता हूं, एक फॉर्म आप पढ़ोगे स्पाइस प्लस, जब कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है संग में और भी फॉर्म जाता है। एक दिन आप फॉर्म पढ़ोगे अचानक I N C 32, एक दिन आप फॉर्म पढ़ोगे ए डी टी वन, एक दिन आप फॉर्म पढ़ोगे एम जी टी 14। अब फोटो उतारो तो दीज आर अल्फा न्यूमेरिक, यानी कि यहां पर आप देखोगे चैप्टर जो है ना इनकॉर्पोरेशन, उससे रिलेटेड मैटर है, दैट इज अल्फाबेट, और फिर उसको छोटा कर दिया गया 32। ए डी टी वन ऑडिटर्स से रिलेटेड चैप्टर है, मैनेजमेंट से रिलेटेड कुछ चैप्टर है, उसे एम जी टी 14। तो अल्फा न्यूमेरिक फॉर्म्स होते हैं, ये सारी ई फाइलिंग है। एक्चुअली एनसीएलटी के पास फिजिकल फॉर्म्स फाइल होते हैं, एनसीएलटी के पास, एनसी विथ एनसीएलटी लिख के रखो please, physical forms are still filed in Companies Act with NCLT. ये बताना इसलिए भी जरूरी है, कई लोग आधा बात जानते हैं कि सारे फॉर्म्स, uh, uh, ई फाइलिंग है। तो रिमेंबर, फोटो उतार लिया आपने, अगर कोई के पास नहीं एक्सटर्नली दूसरे मोबाइल से, that physical forms are filed with NCLT. Remember, physical forms for some matters आज भी एनसीएलटी के पास फिजिकल फॉर्म्स आज भी जमा होते हैं। तो इसलिए ये अगर कभी एमसीक्यू आ जाए या इंटीग्रेटेड केस स्टडीज आता है एग्जाम में, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आता है, तो एनसीएलटी के पास ई फाइलिंग नहीं होता है। एक लड़का तो लिख के भी आ गया एनसीएलटी के पास ई फाइलिंग करेंगे हम एमसीए डॉट उसमें, तो नहीं, फिजिकल फॉर्म्स एनसीएलटी के पास आज भी जमा हो रहा है। ओके एवरीवन, तो आप जिस लेवल पर हैं आपको ये notification, circulars, all these things must be known to you everyone, ताकि आप सिलेबस को अच्छे से समझ सकें। सर मुझे नंबर्स भी याद करना है कि ऑर्डर नंबर ये ये नहीं नहीं नहीं, not at all. Sir case laws हम लोग देखते थे बचपन में फर्स्ट लेवल पर, और अभी भी कि कई बार ऐसे ऐसे केस लॉज आते हैं लेआउट वंस। सर एक बात बताइए, जो बड़े बड़े केस लॉज हैं ये क्या होता है? ये तो सबको पता होता है, ये प्लेंटिफ होता है फर्स्ट पार्टी जो केस फाइल करता है, सेकंड वाला डिफेंडेंट। इस टाइप का केस लॉ दिख रहा है आपको? सर एक बात बताइए, ये सब क्या लिखा है? AIR, what do you mean by AIR? Anyone in the class? AIR शब्द का मतलब क्या? अब तुम लोग बोलोगे हाँ सर मैं रैंक होल्डर हूँ, AIR all India rank holder. No no no, ये क्या होता है, ये गवर्नमेंट के कुछ रिपोर्ट्स होते हैं, बुलेटिन्स होते हैं जिसमें पीरियोडिकली केस लॉज छपते रहते हैं। तो ये कई बुलेटिन है, तो कई केस लॉज में आपको AIR ऐसे लिखा हुआ मिलेगा। तो यानी किस बुलेटिन में ये केस छपा है, ये प्राइवेट पब्लिशिंग हाउसेस हैं बेसिकली, इन लोग इस टाइप को ये सब लिखा हुआ है बैकग्राउंड, ये रीडिंग कैटेगरी का है, घर में जरूर पढ़ना नॉलेज के लिए। तो यहाँ पर आपको पता चलता है कि किस केस लॉ में केस छपा है, किस साल का केस है, कौन से कोर्ट का केस है। और फिर देखो ऐसे लिखा रहता है 2009 सपोज, फिर 9, यानी कि नाइन्थ वॉल्यूम, सुप्रीम कोर्ट केसेस के नाइन्थ वॉल्यूम में छपा था, पेज नंबर 193 में छपा था। समझ में आ रहा है मैं केस लॉ को कैसे पढ़ोगे? ये एग्जाम में नहीं पूछेगा, पर ये आपको मैं प्रैक्टिकली बताना चाह रहा था। नाइन्थ वॉल्यूम में छपा था, पेज नंबर 193 में छपा था। This is the way how case laws are designed, पक्का, एंड आर प्रिंटेड बेसिकली। तो आज ये चीज क्लियर हो गया, मैं बार बार उस पेज पर आ रहा हूं। आज हमको सब सेक्शन, क्लॉज, ये सब के बारे में पता चल गया है। E filing and physical form में क्या डिफरेंस होता है ये भी पता चल गया है। आज भी एनसीएलटी के पास कुछ कुछ फॉर्म्स फिजिकली फाइल हो रहे हैं, ये नहीं है कि सारा फॉर्म्स ही कंपनी लॉ के अंदर ई फाइलिंग हो गया। This is not the case. Is it fine everyone? पक्का? ओके सर, सारे सेक्शन नंबर्स याद करने हैं क्या? चलिए ये तो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है यहां पे लिख के, do we need to learn section number, do we learn section numbers? कोई बच्चे पूछते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट वाले होंगे तो वो आपको याद करने पड़ेंगे, सारे के सारे याद नहीं करने हैं। थैंक गॉड सर, अच्छा लग रहा है। ओके, फिर भी याद हो जाता है। कैसे? जैसे प्यार हो जाता है, एक डायलॉग सुना होगा आपने, प्यार किया नहीं जाता प्यार हो जाता है। वैसे ही सेक्शन नंबर्स याद नहीं किया जाता है, वो पढ़ते पढ़ते रिवीजन के दौरान याद हो जाता है। सर वर्ड टू वर्ड लॉ में आपको वर्ड टू वर्ड लिखने की कोशिश करनी चाहिए, बिकॉज जैसे मैं फ्रीडम दे दूंगा ना अपने लैंग्वेज में लिखना, आप क्या करोगे मैं ऑलरेडी जानता हूं, कई लोग जो मेरे से पहले से भी पढ़ रहे हैं। So I am very strict, आप लॉ को कोशिश करिए उन्हीं टेक्निकल लीगल वर्ड्स को यूज करने की, अपनी लॉ मत बनाइएगा, पहले ही बोल दे रहा हूं। Is it fine? तो do we learn section numbers, क्या हमें वर्ड टू वर्ड याद करना है? All these things are very very important. याद रहेगा आपको ये चीज? रिपोर्ट्स भी हो गए सर, अब हम लोग क्या देखना चाहेंगे? अब हम देखना चाहेंगे फाइनली हमारे कंपनी लॉ का section number one, section number one of our company law, which is a very important section. और देखिए इसमें एक शॉर्ट टाइटल है, the companies act 2013। This is the short title. Title her act का एक इंटरनल हेल्प होता है, आपको उस एक्ट के अंदर क्या है पता चलने लगता है। और ये एक्ट क्यों आया था मैंने बताया था पहले भी, बहुत सारे लॉज आए हुए थे, उनको कंसोलिडेट किया, अमेंड किया है। ये हमारे कंपनीज एक्ट का लॉन्ग टाइटल है कि पुराने एक्ट को कंसोलिडेट और अमेंड करते हुए, सब रिपील करते हुए अब एक नया एक्ट हमारे और आपके बीच में है। ओके, तो एक लॉजिक की बात बताइए, कंपनीज एक्ट किसको अप्लाई करेगा? सर कंपनीज को। और अब हम आपके संग बोलेंगे कंपनी क्या होता है। सर कंपनी वो है जो इंडियन कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है, हमारे भारत में जिसका रजिस्ट्रेशन हुआ हो उसे हम बोलेंगे कंपनी। ओके, और कंपनी का जब रजिस्ट्रेशन होता है, रिमेंबर रजिस्ट्रेशन यानी फॉर्मेशन या इनकॉर्पोरेशन जब होता है तो एक सर्टिफिकेट मिलेगा जिसको बोलेंगे सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। और ये सर्टिफिकेट आजकल कौन देता है? This is very interesting. आप बोलोगे आरओसी देता है सर सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, आज भी स्कूलों में यही पढ़ाया जाता है। बट अब ये सर्टिफिकेशन लिख लेना, सेंट्रल रजिस्ट्रेशन सेंटर नाम का बॉडी देता है, सब सेंट्रलाइज्ड हो गया, यानी आपके जुरिस्डिक्शनल आरओसी आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन नहीं देगा। The certificate of incorporation is given by, the certificate of incorporation is given by, लिख रहे हो आप सीआरसी, याद रखना एमसीक्यू में। सर मेरे पास मेरे भैया की बुक में उसमें आप ही ने आरओसी पढ़ाया था। ओके, जो अगर मेरे से आपके कोई भाई बहन दस साल पहले, पांच साल पहले, दो साल पहले भी पढ़े होंगे, तीन साल पहले भी हम लोग ये पढ़ाते थे, पर अभी लास्ट दो तीन साल से क्या आ गया है, सीआरसी, सेंट्रल रजिस्ट्रेशन सेंटर। ये गुड़गांव में इसकी ऑफिस है और ये सेंट्रलाइज्ड है। तो आरओसी अब सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू नहीं करता है। सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कौन दे रहा है? सीआरसी दे रहा है। एमसीक्यू में भी याद रखिएगा इस चीज को। ओके, बेसिक है। तो सेक्शन वन जानना जरूरी होता है, चाहे आप कहीं भी पहुंच जाए, ये उन सारे कंपनीज को अप्लाई करेगा जो भारत में कभी भी इनकॉर्पोरेट हुए हों। Insurance company, banking company, electricity company, companies under any special acts like telecom company, सबको अप्लाई करेगा ये फुल पेज।
फोटो ले सकते हैं अगर कोई लेना चाहे जिनके पास पीपीटी नहीं हो तो। ये सबको अप्लाई करेगा। Body corporates formed and notified by central government in official gazette, और भी कोई body corporates like Food Corporation of India and National Highway Authority of India, इस टाइप के दो बॉडीज को तो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई किया है, ये एक्ट उनको भी अप्लाई करेगा। Is it fine everyone? Now will it apply, will the act apply to foreign companies? Will the act apply to, चलिए चैट बॉक्स में आ जाइए, सब आंसर्स दीजिएगा मुझे। फॉरेन कंपनीज को अप्लाई करेगा? ये जो फॉरेन कंपनीज होती हैं, कुछ फॉरेन कंपनीज के नाम बताओ। सबसे पहले मेरे मुंह पर आता है वॉलमार्ट। क्या एक्ट वॉलमार्ट को अप्लाई करेगा हमारा Indian companies act? Foreign company मतलब जानते हो ना, जो इंडिया के बाहर बनी हो लेआउट, बट इंडिया में उसका कोई प्लेस ऑफ बिजनेस हो, फिजिकल ऑफिस हो, या वो इलेक्ट्रॉनिकली भी ऑनलाइन भी कोई काम अगर इंडिया में करता हो तो वो फॉरेन कंपनी है। यानी सिर्फ इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया नहीं देखना है, जो इंडिया के बाहर बना हो एंड इंडिया में किसी भी तरीके से बिजनेस करता हो, फिजिकली या ऑनलाइन, उसके पास ऑफिसेज हो। तो क्या एक्ट अप्लाई करेगा फॉरेन कंपनीज को? फुल पेज एक बैठूंगा मैं यहाँ, ऐसे रखो ऐसे रखो। क्या एक्ट फॉरेन कंपनीज को अप्लाई करेगा? लेट मी नो, क्या एक्ट फॉरेन कंपनीज को अप्लाई करेगा या नहीं करेगा? चैट बॉक्स, कितने लोग के क्या जवाब आते हैं, let us see. Will act apply to foreign companies? कोई लिख रहा है बच्चा? कोई तो लिखो। Again Harsh, but after forming separately in India, mm, no, not exactly. Anyone else? Will the act apply to foreign companies? जल्दी बताओ मुझे। एक्ट फॉरेन कंपनीज को कई बच्चे तो बोल देते अप्लाई नहीं करेगा because foreign company is not a company. ये बात याद रखना, फॉरेन कंपनी कंपनी नहीं है। सर क्यों कंपनी का स्पेलिंग में आ रहा है उसके नाम? फॉरेन कंपनी कंपनी तो बिल्कुल नहीं है because it is not registered in Indian company. But हमारा Indian companies act foreign companies को अप्लाई करता है। सारा प्रोविजन नहीं, कुछ कुछ प्रोविजंस फॉरेन कंपनीज को भारत में कंप्लाई करने पड़ते हैं। लिखना some provisions are applicable. Logic भी है यार, हमारे देश में काम कर रहे हो, हमारे सॉइल पर पैसा कमा रहे हो, तो हमारे कुछ कुछ चीजें जो हमारी एक्ट बोलेगी वो आपको कम से कम पालन करना पड़ेगा। सो फॉरेन कंपनीज भी भारत के कंपनीज एक्ट का कुछ कुछ चीज पालन करेगा, but they are not companies. उनकी सेपरेट एंटिटी होगी उनके कंट्री में। तो every company, are you understanding, every company is having separate entity, every company is a body corporate जिसकी एक सेपरेट एंटिटी होती है, परपेचुअल सक्सेशन होता है। ओके, Every company is a body corporate, remember this, but every body corporate is not a company. Best example, foreign company का बॉडी कॉर्पोरेट तो है ही खुद के कंट्री में, वो सेपरेट एंटिटी है फॉरेन कंपनी की, बट वो कंपनी नहीं मानी जाएगी। बट कंपनीज एक्ट के अंदर कुछ कुछ प्रोविजंस फॉरेन कंपनी को भी कंप्लाई करना पड़ेगा। Is it fine everyone? Very good, okay. तो ये लाइन आपने लिख ही लिया होगा, क्वेश्चन लिख लिया था, will the act apply to foreign companies? Answer एकदम क्लियर है कि यस, फॉरेन कंपनीज को भी किस तरह ये एक्ट अप्लाई करता है। तो हमने देखा पूरा बैकग्राउंड, कौन एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है, ये नए नए अल्फाज हमने देखे हैं जो पहले शायद नहीं जानते थे, section, clause, order, circular, notification. Sir आ, बहुत सारे केस लॉज हैं क्या सिलेबस में? तो टेंशन में मत आओ, ज्यादा नाम याद नहीं करना पड़ता एग्जामिनेशन के लिए। तो कई लोग ना आज ही टेंशन में आ जाएंगे। मेरा काम है आपको खुशी देना कि आप बहुत इजीली मैनेज कर पाएंगे, जैसा मैं बोल रहा हूं वैसे करिए। फ्रेंड का सुनोगे तो अलग ढंग से होगा। मैं सब्जेक्ट को इजी बना के पढ़ाना चाहता हूं। मैं ये चाहता हूं कि अगर आप मेरे से पढ़ रहे हैं और अच्छा ला पाएंगे, मेरे से नहीं पढ़ते तो भी अच्छा लाते, पर मेरे से पढ़ रहे हो तो और अच्छा ला पाओगे और चीज बहुत ईजी लगेगी। इसमें कोई दुख तो नहीं हो रहा मेरे को इतना जल्दी कैसे समझ में आ रहा है इनके यहाँ, तो ये पॉजिटिव चीज है। इसको लेके भी कई लोग नेगेटिव आते हैं, इतना जल्दी मुझे कैसे समझ में आ रहा है, दैट्स अ गुड थिंग। तो ये पूरे सारे चार्ट्स, ये चौदह नंबर स्लाइड तक हो गया था और हमने देखा लेआउट है ना, ये सब कंपनीज को अप्लाई करता है। पर सर एक बात बताइए, ये जो कंपनीज हैं इनके खुद के भी कानून है, बोर्ड वर्क आ रहा है ना, लेआउट है, ये जो खुद ये जो कंपनीज हैं इनके खुद के भी इंश्योरेंस एक्ट है, बैंकिंग एक्ट है, तो सर उसमें कुछ और बात लिखी होगी, कंपनीज एक्ट में कुछ और बात लिखी होगी, सर तो कौन सा कंप्लाई करना है? अगर कभी कॉन्फ्लिक्ट हो जाए कंपनीज एक्ट और इनके स्पेसिफिक एक्ट में, स्पेशल एक्ट में, तो स्पेशल एक्ट में जो लिखी हुई बातें हैं इन कंपनीज को फिर वो कंप्लाई करना पड़ेगा। अगर कभी कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो स्पेशल एक्ट की बातें इन कंपनीज को कंप्लाई करनी पड़ेगी। रिमेंबर दिस, यानी कि कंपनी लॉ और इनके लॉ में अगर कभी कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो स्पेशल एक्ट की जो बातें होंगी वो कंप्लाई करनी पड़ेगी। तो अब इतना देर पढ़ चुके हैं और हमें पता चलने लगा है आखिर लेआउट, मतलब board work and me both. तो कंपनी कंपनीज एक्ट के अंदर होता है, इसको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन सीआरसी देता है, बचपन से सुना था आपने, ये सब चीजें आप जानते थे। और सेपरेट एंटिटी का जो बहुत फेमस केस है, इसको भी मैं इस क्लास में कुछ डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है, will do it separately. Slides आप घर जाके पढ़ सकते हैं, मेरे संग संग भी रीडिंग कर लीजिए, दस सेकंड का टाइम दे रहा हूं आपको। ये सब हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था।
लाइबिलिटी लिमिटेड है up to the unpaid value. जो अमाउंट दस रुपया का शेयर अगर पांच रुपया शेयर होल्डर दे दिया है, सात रुपया दे दिया है, तो तीन रुपया के लिए ही उसकी लाइबिलिटी और रहेगी। कंपनी की परपेचुअल सक्सेशन हमेशा चलती रहती है, बट हाँ, अगर आप लिक्विडेशन, वाइंडिंग अप कर दें कंपनी का प्रोसेस फॉलो करके, कंपनी को बंद कर दे और आरओसी उसका नाम हटा दे, तब परपेचुअल सक्सेशन खत्म होगा। अदरवाइज परपेचुअल सक्सेशन सारे शेयर होल्डर्स मरने से भी नहीं होता है, बट वाइंडिंग अप का प्रॉपर प्रोसेस फॉलो करके आप परपेचुअल सक्सेशन को खत्म कर सकते हैं। Is it fine? और शेयर कैपिटल होती है, आपको पता है, प्राइवेट कंपनी के शेयर्स फ्रीली ट्रांसफरेबल नहीं है। मुझे कॉमन सील दीजिएगा, यहां पर होगा उसके अंदर, एक बैग के अंदर, एंड या इसको लो ड्रॉर में। एंड पब्लिक कंपनी के शेयर्स फ्रीली ट्रांसफरेबल होते हैं, ये भी हमने देखा था। Ownership and management separate hands में होते हैं कंपनी लॉ में, ये अपने को पता है। एंड कॉमन सील ये क्या है? कई लोग देखिए इस टाइप का मेटालिक बॉडी आपको दिखाई देगा आप लाइफ में कभी। What is this sir? Stapler, बड़ा स्टेपलर। कई लोग तो बोलते हैं सर नेल कटिंग कर लूं, अरे हाथ काट दूंगा, ये वो नहीं है, ये कॉमन सील है। जब पेपर रखकर यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स होता है, एक्ट में लिखा रहता है जिसपे कॉमन सील लगाना जरूरी होता है, नेम एनग्रेव्ड हो जाएगा। Okay, and your memorandum and articles of association, the most important fundamental document. Colours अलग अलग जो आपको लगे वैसा कवर बनाइएगा, ये हर कंपनी को ऐसा बनाना पड़ता है। मेमोरेंडम में कुछ इंपॉर्टेंट क्लॉजेस होते हैं, नेम क्लॉज, ऑब्जेक्ट क्लॉज, सुना होगा आपने, कैपिटल क्लॉज, इसकी डिटेलिंग हम लोग करेंगे जगह जगह जहां आएगा। ओके, बहुत सारे क्लॉजेज है, सात क्लॉजेज होते हैं, छह होते हैं नॉर्मली। अगर आप ओपीसी हैं तो एक नॉमिनी क्लॉज भी रहता है, सक्सेशन क्लॉज, कि कल को आपको कुछ हो जाए तो कौन बनेगा। आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, ये वर्ड भी सिलेबस में बार बार आएगा फाइनल लेवल तक, कि आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन क्या होता है, rules and regulations for internal management. तो आज हम लोग ब्रॉडली डिस्कस कर रहे हैं, इसकी डिटेलिंग हम लोग जगह जगह अलग अलग चैप्टर में जैसे जैसे आगे आएगा हम लोग देखेंगे। और ये भी सबको क्लियर है, बॉडी कॉर्पोरेट में तो सब आता है, एलएलपी भी आता है। Is a firm a body corporate? No, firm is not body corporate. तो ये चीजें आपको क्लियर होने लगी। फुल पेज कर दो एक बच्चे नजर डाल लेंगे, फिर हम लोग आगे जाएंगे। एक बार फुल पेज, हाँ जस्ट रीड कर लीजिए एक बार ब्रॉडली इन चीजों को, फिर हम आगे चलते हैं। Is it fine everyone? Check कर लो अच्छे से। तो फीचर्स ऑफ कंपनी भी सबको पता चल गया, फीचर्स ऑफ कंपनी एकदम क्लियर है। It's a body corporate, separate entity, perpetual succession, वो खत्म हो सकता है, वो तरीका अलग है। It may have a common seal. Common seal होना कंपल्सरी नहीं है, ऑप्शनल है, पर जिन कंपनी के पास कॉमन सील है उनके लिए कंपल्सरी हो जाता है कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स में लगाना। याद रखना, लेआउट वंस, इस पे कई लोगों का कॉन्सेप्ट हिला हुआ है, कॉमन सील तो लगाना ही ऑप्शनल है, है तो भी नहीं लगाएंगे, सर के नोट्स में लिखा हुआ है। Majority people don't understand that common seal होने के बाद अगर आपके पास ऑप्शनल है और आपने लिखा है we have a common seal, तब फिर लगाना कुछ कुछ जगह कंपल्सरी हो जाएगा। देखेंगे हम लोग चैप्टर्स पढ़ते वक्त।
बॉडी कॉर्पोरेट्स के और भी एग्जाम्पल दिए गए। हमारा सीए इंस्टीट्यूट भी एक बॉडी कॉर्पोरेट है जो सीए इंस्टीट्यूट आईसीएआई एक्ट के अंदर बना है, सीएमए इंस्टीट्यूट भी, RBI, SBI, LIC, all these are body corporates. Examples हमने भर भर के यहाँ पर लिख दिया है। पक्का एवरीवन? एनसीएलटी आने के पहले एक बॉडी था सीएलबी, वो बॉडी डिसॉल्व हो गया और इस तारीख से ही तो एनसीएलटी फिर फंक्शनिंग शुरू किया था। Is it fine everyone? तो सिलेबस में कई बार मैं एमसीए, आरओसी, एनसीएलटी ऐसा बोलूंगा तो आपको समझ जाना है कि हम लोग कहाँ हैं। और for company and body corporate में बड़ा शब्द क्या है? अब तुम तो अल्फाबेट काउंट करके बता दो कि बॉडी कॉर्पोरेट अल्टप्पा में राइट भी हो गया। Body corporate includes company, it includes company, it includes Indian company, foreign company, LLP, कोई भी प्रकार का बॉडी कॉर्पोरेट होगा तो कवर्ड है। But of course cooperative society हमारे कंपनी लॉ में लिखा हुआ है, कोऑपरेटिव सोसाइटी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं माना जाएगा, हमारे कंपनी लॉ में एक चीज क्लियरली लिखा हुआ है। अब कंपनीज कई प्रकार की होती हैं, ये हम लोग आने वाले क्लासेस में पढ़ेंगे। और ये जो है टाइप्स ऑफ कंपनीज, ये हमने क्यों पढ़ाया जाता था? बिकॉज उसके अनुसार प्रोविजंस अलग हो जाते हैं। जैसे प्राइवेट कंपनी को बहुत सारी चीजें एमसीए का नोटिफिकेशन आया अप्लाई नहीं करता है। सेक्शन 8 कंपनीज आप पढ़ोगे एक दिन, उनको भी बहुत सारी चीजें अप्लाई नहीं करती है। स्मॉल कंपनी गवर्नमेंट को भी एमसीए का नोटिफिकेशन आया हुआ है, उनको भी कुछ कुछ चीजें अप्लाई नहीं करती है। इसलिए हम लोग को क्वेश्चन पेपर में टाइप्स ऑफ कंपनीज बहुत अच्छे से देख लेना पड़ता है। So what is this listed and unlisted company? जो स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेडिंग परमिशन जिनको मिला हुआ रहता है वो लिस्टेड कंपनी है। लाइक रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड एक लिस्टेड कंपनी है, ओके, आईटीसी एक लिस्टेड कंपनी है। तो अनलिस्टेड जो स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेडिंग नहीं करके रखती है वो अनलिस्टेड कंपनी है, ओके, और जो लिस्टेड है वो स्टॉक एक्सचेंज पर अपना नाम ला चुकी है। अब एक चीज मेरे को ये बताइए यहां पर कि पब्लिक कंपनीज लिस्टेड होती हैं या अनलिस्टेड? एनीवन? कि जो पब्लिक कंपनीज है आर दे लिस्टेड और अनलिस्टेड? चैट बॉक्स में मुझे बताइए क्या पब्लिक कंपनीज लिस्टेड हैं या अनलिस्टेड होती हैं? I am waiting for your answer. हम लोग इंटरेक्टिव सेशंस कर रहे हैं और पेन ड्राइव में भी आप सोचिएगा कि आपको भी आंसर देना, वहां मुंह खोलिएगा अपने खाली रूम पर और सोचिएगा क्या पब्लिक कंपनीज लिस्टेड है या अनलिस्टेड है। Please participation required. Public companies listed है या अनलिस्टेड है, सोचो प्लीज। क्या लिखते हैं? लेट विल वेट. बच्चे क्या लिख के दिखाते हैं, आप पढ़ पढ़ के बताइएगा मुझे आंसर। हम्म, कोई लिखा ही नहीं अभी तक। पब्लिक कंपनी लिस्टेड है या अनलिस्टेड है? आज आप मैं ही दे देता हूं answer. Look at the screen, look here,
Sir list बोल रहा है।
दोनों हो सकता है।
पब्लिक कंपनी लिस्टेड भी होते हैं, अनलिस्टेड भी होते हैं। और ये दो बेस्ट एग्जांपल्स हैं जो भुजिया आप खाते होंगे, जिस गाड़ी में आपने बैठा होगा, दोनों पब्लिक कंपनीज है, पर ये अनलिस्टेड है। तो ऐसे बहुत सारे पब्लिक कंपनीज है जो अनलिस्टेड है। रीजन क्या है? क्योंकि लिस्टिंग जब करवाते हैं ना, स्टॉक एक्सचेंज पर बहुत सारे फॉर्मेलिटीज होते हैं जब आप लिस्ट करवाते हैं, तो वो इतने सारे फॉर्मेलिटीज का बोझा नहीं लेना चाहती है पब्लिक कंपनीज। तो पब्लिक कंपनीज सोचती है अभी मेरा उतना कामकाज तो है नहीं, सपोज कोई पब्लिक कंपनी अगर सोचे और इतना सारा फॉर्मेलिटीज है तो अभी अनलिस्टेड रहते हैं, बाद में अगर लगेगा मुझे पब्लिक से पैसा उठाना है तो मैं लिस्टिंग के लिए अप्लाई कर दूंगा। तो public companies may be listed and unlisted. अच्छा, और एक चीज बताओ, प्राइवेट कंपनीज यूजुअली अनलिस्टेड होती है, पर कुछ कंपनीज अपने डिबेंचर्स को स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड करवा लेती है, लिस्ट करवा लेती है, ऐसा देखा गया है। But private companies are usually unlisted, पर पब्लिक दोनों हो सकता है। अच्छा, एक question, which companies are more in India, private और पब्लिक? चलो चैट बॉक्स में लिखो, which companies are more in India? India में कौन सी कंपनीज ज्यादा हैं, प्राइवेट कंपनीज ज्यादा हैं या पब्लिक कंपनीज ज्यादा हैं भारत में? चलो बोली लगाओ, which companies are more in India, private company और public company? Which companies are more in India? कौन सी कंपनीज भारत में ज्यादा हैं, प्राइवेट कंपनीज ज्यादा हैं भारत में या पब्लिक कंपनीज ज्यादा हैं? मैं वेट करूंगा, टेल मी, बताइए मुझे कौन सी कंपनीज भारत में ज्यादा है, प्राइवेट या पब्लिक? यस, जल्दी जल्दी, मैं बाहर आ रहा हूं, जल्दी बताओ मुझे, जल्दी बताओ, एसएमएस करो, चैट बॉक्स क्या लिखा है, प्राइवेट या public? Very good, who is this, कौन लिखा है देखें तो, Mohit Mehta, very good. Private companies की मात्रा ज्यादा, इंडिया में ऐसे भी फैमिली ओन्ड कंपनीज बहुत सारी हैं, प्राइवेट कंपनीज की मात्रा ज्यादा है इंडिया में अभी भी। ओके, ये सब इंटरेस्टिंग लगता है, आपको भी जानने को मिलता है, ताकि आप भी जब कॉर्पोरेट वर्ल्ड में होते हैं तो आपको सबका पूरा ढांचा वाचा सब कुछ पता हो। Is it okay? Very good. अब देखो, अब दो इंपॉर्टेंट चीज मैं डिस्कस करना चाहूंगा, एकदम ध्यान से सुनना आप लोग सभी कोई। वन इज, अच्छा ये मेमोरेंडम के क्लॉजेस के नाम यहाँ पे भी दिया हुआ था, rules and regulations for internal management. और फिर पता है आप देखोगे आने वाले क्लासेस में ऐसे फॉर्मेट होता है, table A to table E, schedule one है हमारे कंपनीज एक्ट में। आज हम लोग कई शेड्यूल का नाम सुने थे ना, और ये टेबल एफ से टेबल जे है शायद, चेक कर लूंगा, शेड्यूल वन का ही। तो ये ना table A of schedule one to companies act, इस कंपनी का उसमें फॉर्मेट दिया हुआ है कि कंपनी के मेमोरेंडम का फॉर्मेट कैसे होगा या आर्टिकल्स का फॉर्मेट, अलग-अलग प्रकार के जो कंपनीज का आपने चार्ट देखा था, once we know about it, तो हर कंपनी का अलग-अलग फॉर्मेट दिया हुआ है। यूजुअली जो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स होती है, जहां पर शेयर होल्डर की लाइबिलिटी सिर्फ अनपेड वैल्यू तक है, उनका जो मॉडल फॉर्मेट है आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन का, that is table F of schedule one to companies act. ये आपको फाइनल लेवल तक ये टेबल एफ कई बार आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। ओके, Now the last topic for today, interesting discussion, क्योंकि आपको पता है कंपनी लॉ में डेमोक्रेसी है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स डिसीजन लेते हैं शेयर होल्डर्स के बिहाफ में। तो ये दो शब्द आप सब देखेंगे अभी अभी का भी। वन इज जनरल मीटिंग, शब्द क्या मिला? जनरल मीटिंग। तो मीटिंग्स में है ना, पहले एक प्रपोजल आता है, पुट किया जाता है वोट करने के लिए, उसको बोलते हैं हम लोग मोशन। एंड जब वो डिसाइड हो जाता है, if decided it becomes a resolution, it becomes a resolution. Proposal जो आता है उसको हम बोलते हैं मोशन, और जब डिसाइड हो जाता है that is called a resolution. तो लुक हियर एवरीवन, मैं बोल रहा हूं कि general meeting, share holders meeting में कुछ कुछ मैटर्स डिसाइड करना है। मैं नहीं बोल रहा हूं, मैं नहीं बोल रहा हूं, एक्ट बोल रहा है, कंपनीज एक्ट बोल रहा है कि ये ये मैटर्स शेयर होल्डर्स मीटिंग में डिसाइड करना है, हमारा एक्ट बोल रहा है, और कुछ कुछ मैटर्स बोर्ड मीटिंग में डिसाइड करना है। तो डिसीजन लेने के दो तरीके हैं सर, दोनों में से कुछ भी लगा लूं आज, एक्ट में लिखा रहेगा। एक चीज आपको दिखाना चाहूंगा, एक वर्ड होता है सबको पता होना चाहिए, बेयर एक्ट। जैसे मेरे पास जो है उसका कलर ये है, तो बेयर एक्ट क्या होता है? पार्लियामेंट जो ओरिजिनल एक्ट पास करता है उसका स्वरूप हमें बेयर एक्ट में दिखाई देता है। तो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन बोलकर एक शब्द है एंड और एक शब्द है स्पेशल रेजोल्यूशन। तो किस मैटर में कितने लोगों की हां चाहिएगी, कितने शेयर होल्डर्स की हां चाहिएगी, वो एक्ट में लिखा हुआ है पहले से। तो when I say ordinary resolution, जैसा स्क्रीन दिख रहा होगा, votes in favour greater than votes against. When I say special resolution, votes in favour are at least 3 times the votes against. वो पहले से लिखा हुआ है इस मैटर में ये, इस मैटर में ये। तो लॉजिकल ये बोलता है कोई इंपॉर्टेंट और क्रूशियल मैटर होता है तो लॉ मेकर्स ने वहां डिमांड किया है special resolution in share holders meeting, यानी ज्यादा से ज्यादा लोगों की हाँ हमें मिल जाए। तो ये सम देखो, 100 members present at the meeting, हो सकता है मेंबर्स तो बहुत सारे हों, हजार हों, पर आए कितने? 100। 50 डिड नॉट वोट, कंफ्यूज थे क्या करूं कि ना करूं। 26 वोटेड इन फेवर, 24 वोटेड अगेंस्ट। क्या ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास हुआ? तो कुछ लोग तो ऐसे पढ़ के जाते हैं, ये लैंग्वेज कई लोग बोलते हैं ना अपना वर्ड्स में पढ़ ले, उनके संग प्रॉब्लम क्या होता है, यही लैंग्वेज जरूरी था पढ़ना, क्योंकि वो अपने वर्ड्स वाले लोग क्या पढ़ के जाते हैं पता है, when simple majority of the members present agree then the matter is decided. पर लैंग्वेज तो प्रेजेंट से नहीं देखा जा रहा है। जो लोग वोट नहीं डाले शेयर होल्डर्स मीटिंग में, जो लोग शेयर होल्डर्स मीटिंग में वोट नहीं डाले उन्हें इग्नोर कर देना। हमें किससे मतलब है? वोट्स इन फेवर से। 26, 24 वोट्स अगेंस्ट। तो जब वोट्स इन फेवर वाले वोट्स अगेंस्ट से ज्यादा होते हैं तो we say O R passed. Understood everyone? पक्का एवरीवन? उसी तरह special resolution, votes in favour greater than votes against. तो जब मैं बोलूं votes in favour at least 3 times the votes against, तो अगर मैं बोलूं 25 फेवर में है, 75 अगेंस्ट में है, तो रिमेंबर हो गया मिनिमम। अगर मैं बोलूं 20 फेवर 80 अगेंस्ट, सॉरी अगर मैं बोलूं 20, हाँ, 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 रॉन्ग, हाँ ठीक है, अगेंस्ट में 25 था, अगर अगेंस्ट 20 फेवर 80, क्या स्पेशल रेजोल्यूशन पास हुआ है? यस। लड़का बोलता है नहीं सर 3 टाइम्स होना चाहिए था ना, एटलीस्ट 3 टाइम्स लिखा है, ज्यादा हो गया तो और अच्छी बात है। तो स्पेशल रेजोल्यूशन और ओआर में जो लोग आते हैं और वोट डालते नहीं है वो इग्नोर कर दीजिए, वो हमारे काम के नहीं है। हमें सिर्फ वैलिड वोट्स को चेक करना है। और जब भी कंपनी में कोई स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगा तो जैसा मैंने बताया इवेंट बेस्ड फाइलिंग, हमें एक फॉर्म फाइल करना पड़ेगा MGT 14 ROC को within 30 days of passing the special resolution. तो ये MGT 14 कई बार बोर्ड रेजोल्यूशंस में भी जाता है, वो हम लोग बाद में पढ़ेंगे। पर अभी क्या देख रहे हैं हम लोग कि whenever we pass special resolution तो within 30 days of passing special resolution MGT 14 जमा हो जाना चाहिए। और ये भी पता चल गया जो वोट नहीं डालते हैं उन्हें इग्नोर कर दीजिए। ये शेयर होल्डर्स मीटिंग की बात कर रहा हूं, तो इतना जोर क्यों बोला आपने? ताकि आप उठ जाएं। अब देखिए एक नया शब्द आपके लिए, board meeting, board resolution, votes in favour greater than votes against, UBR, unanimous board resolution. इसका क्या मतलब होता है? ऑल डायरेक्टर्स प्रेजेंट, प्लीज लिख लो इसको जो लोग लिखना चाह रहे हैं। इस बार मैंने वोटिंग नहीं बोला, जो प्रेजेंट हो वो सबको फेवर में वोट डालना पड़ेगा। कई सेक्शंस होते हैं जहां ये लगता है, आप देखोगे फाइनल्स के क्लासेस में, पर ऑल डायरेक्टर्स प्रेजेंट, इसका मतलब मुझे बताओगे आप, 10 directors present, okay, 2 did not vote, अभी तो सीखा था आपने, बहुत इजी है, फुल पेज करो। All 8 voted in favour, is UBR passed? क्या यूबीआर पास हो गया? 10 directors were present, 2 did not vote, all 8 voted in favor. Layout कर दो, all 8 voted in favor. क्या यूनानिमस बोर्ड रेजोल्यूशन पास हो गया है? 10 डायरेक्टर्स प्रेजेंट है, 2 वोट नहीं कर रहे, ऑल 8 वोटेड इन फेवर। क्या यूनानिमस बोर्ड रेजोल्यूशन पास हुआ या नहीं हुआ? मैं चैट बॉक्स में वेट कर रहा हूं आपका, मुझे बताइए जल्दी से, यस या नो कोई आंसर आता है बताना मुझे आने से। क्या यूनानिमस बोर्ड रेजोल्यूशन पास हुआ है या नहीं हुआ है? Let me know please. Is unanimous board resolution passed? 10 directors present, 2 did not vote. Yes या नो क्या लिख रहा है? नो लिख रहे हैं लोग। और बच्चों का देखते हैं और बच्चे क्या बोल रहे हैं। Is unanimous board resolution passed?
अगर आप शेयर होल्डर्स मीटिंग का नॉलेज याद करोगे, प्लीज देखो बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन था क्योंकि मैंने ही सिखाया था, जो वोट नहीं डालते उन्हें इग्नोर कर दीजिए। बट बोर्ड मीटिंग में यूबीआर में, अच्छा यूबीआर में याद रखना यहां पे प्रेजेंट पे फोकस किया गया है, तो जो आएंगे उनको हां बोलना होगा। इधर पे भी नहीं फोकस किया गया, जब सिर्फ बोर्ड रेजोल्यूशन लिखा रहता है this right votes in favour greater than votes against, उस वाले में जो वोट नहीं डालते हैं उसमें वापस वही कॉन्सेप्ट है, जो नहीं वोट डाल रहे इग्नोर कर दो। बट यूबीआर के केस में all must vote in favour, all present must vote in favour. UBR के केस में बहुत स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट है। अब फाइनल लेवल तक भी लोग एक कॉमन मिस्टेक करते हैं, ध्यान से सुनना, बहुत फंडामेंटल है सीएमए, सीए सब में, सीएस में, सभी कोर्सेज में। लोग क्या लिख के आते हैं, क्रॉस कनेक्शन, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन तुम लोग देखो in general meeting, special resolution in general meeting, but students write sometimes ordinary resolution in board meeting. Wrong है, रॉन्ग, याद रखिएगा। ओआर इन बोर्ड मीटिंग नहीं है, special resolution in board meeting नहीं है। When I say board resolution, it's at board meeting. वो लोग ओआर इन बोर्ड मीटिंग कैसे लिख दोगे? OR in general meeting, special resolution in general meeting. तो ये वर्ड याद रखना, आंसर्स में प्रॉब्लम होता है लोगों का लिखने में। अब तुम लोग सीएमए में तो टाइप करना इजी हो गया ऑनलाइन एग्जाम्स में, फिर भी उसमें तो और प्रॉब्लम होगा। तो OR in general meeting, SR in general meeting phrase use करोगे, you can not make it cross connection आप नहीं कर सकते। Is it fine? जैसे आप किसी को सुने हो शाहरुख बच्चन, अमिताभ खान, शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, OR in GM, SR in GM. तो ये बेसिक चीजें आपको याद रखनी है, इसको मत भूलिएगा। तो फाइनली आज हमने देखा कंपनी के अंदर काम भी कैसे चलते हैं। इन एक्सटर्नल हमने स्ट्रक्चर पहले लॉ लॉ मेकर्स का देखा, इंप्लीमेंटेशन करने वाली एजेंसीज का देखा, जुडिशरी का देखा। इंटरनली भी आज आज हमें पता चल गया ownership is separated from management, पर कुछ डिसीजंस बोर्ड लेता है, कुछ दोनों लेते हैं, कुछ शेयर होल्डर्स लेते हैं, ये सब दिखा। डिसीजन लेने का तरीका हमने देखा, और तरीका क्या है कि कौन से मैटर में क्या लगेगा वो एक्ट में पहले से लिखा है, हम या आप डिसाइड नहीं करते। पक्का एवरीवन? और कंपनीज बन जाती हैं, सीआरसी कंपनी को बना देते हैं, ये सारी चीजें हमने देखी। लिस्टेड एंड अनलिस्टेड कंपनी, अच्छा जो लिस्टेड कंपनी होती है ना, एक चीज याद रखना, लिस्टेड कंपनी को सेबी नाम का बॉडी सुना है, Securities Exchange Board of India, the watch dog of Indian capital market. Listed company को सेबी के रिक्वायरमेंट का पालन भी करना है और कंपनीज एक्ट के रिक्वायरमेंट का पालन भी करना पड़ता है। तो इतनी सारी चीजें हम देख रहे थे यहां पर, बहुत सारी चीजें देख रहे थे। ऑल दीज थिंग्स हम लोग अब डेफिनेशंस और, और आगे भी करेंगे जब जब दरकार पड़ेगा। एक चीज देख लो कि फाइनली जब कंपनी बन जाती है ना, तो उसको एक सिन नंबर मिलता है, या तुम्हारे पाप का लिस्ट नहीं है, ये कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर है, ये अल्फा न्यूमेरिक है। स्लाइड नंबर 46, जो लोग स्लाइड से खोज रहे हैं, इट इज स्लाइड नंबर 46। तो सिन नंबर हर कंपनी का मिलता है, ये 21 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक कोड है और इसमें यू, पहला यूजुअली यू या एल से होता है। अगर लिस्टेड कंपनी है तो एल, वरना अनलिस्टेड कंपनी। ये इंडस्ट्री कोड है, आपके नेचर ऑफ बिजनेस पे डिपेंड करेगा। ये किस स्टेट में आप इनकॉर्पोरेटेड हैं, स्टेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, ये ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन, बुक्स में सब है, देखेंगे हम लोग जब पढ़ेंगे। पीटीसी की जगह कई बार पीएलसी होगा, पब्लिक लिमिटेड कंपनी। और ये 6 डिजिट का ये न्यूमेरिक कोड है, this is the registration number of the company. Is it fine everyone? पक्का? फुल पेज कर दो अगर कोई फोटो लेना चाहे। 21 डिजिट है इसके अंदर। सर एक डिन नंबर बोल के भी कॉन्सेप्ट होता है, पढ़ोगे, डायरेक्टर लोग का एक यूनिक नंबर होता है। अगर किसी भी कंपनी में आपको डायरेक्टर बनना है तो आपके पास डिन नंबर होना चाहिए, वो सब आप देखोगे बाद में। Is it okay? और अगर सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आपको, सपोज सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आपको मिल गया है, उसमें लिखा हुआ है कंपनी बन गई है 11 जनवरी 2022 से, ओके, पर इशू हुआ है सर्टिफिकेट आपको 15 जनवरी 2022 को। हाथ में सर्टिफिकेट 15 जनवरी को मिला है, अंदर सब लिख दिया गया 11 जनवरी को कंपनी बनी है। लेआउट। तो एक बात बताइए मुझे, तो कंपनी कब से मानी जाएगी इनकॉर्पोरेटेड है? 11 जनवरी के पहले अगर आप कुछ करेंगे तो क्या वो प्री इनकॉर्पोरेशन है, या 15 जनवरी के पहले करने वाली चीज प्री इनकॉर्पोरेशन है? कंपनी का सर्टिफिकेट हाथ में 15 जनवरी 2022 को आया है, तो माना कब जाएगा, कंपनी कब से बन गई? Let me know, I will wait. Chat box में लिखिए, उसके बाद हम लोग क्लास बंद करेंगे। कुछ बताऊंगा बेसिक्स और आपको। कल संडे है कैलकाटा में, और कल हम लोग एक क्लास लेने का सोच रहे हैं दोपहर में 2:45 या 3 ओ क्लॉक, सेम इसी तरीके से जैसे आज लोग कर रहे हैं। मुझे एक बार अगर ऐप में आप नोटिफिकेशन या अलर्ट ना देखें तो मुझे एक बार 1:30 बजे तक पूछ लीजिएगा। Most probably tomorrow we'll have, कल कॉलेजेस बंद है तो कल भी कर लेते हैं। तो लेट मी नो क्या है, क्या था क्वेश्चन? हाँ, ये कंपनी कब से मानी जाएगी इनकॉर्पोरेट हुई है? कोई आंसर लिखा है बच्चा? 11 जनवरी या 15 जनवरी? 15 जनवरी कोई बोला अभी अभी, वेरी गुड। और बताओ, और बाकी लोगों के व्यूज? कौन लिखा है 15 जनवरी? सुनो ध्यान से सुनो गांव वालों, बेस्ट एग्जाम्पल ले रहा हूं आपके लिए। लेआउट कर दो एक बार, अच्छा सॉरी लेआउट ही है, ठीक है। एग्जाम्पल ये है, सपोज हॉस्पिटल में तुम्हारे बच्चा हुआ है, आज 11 जनवरी है और मुरली एक बापू बन गया है, ओके।
नर्स आई दौड़ते दौड़ते बोली कॉन्ग्रेचुलेशन सर, आपके मुन्ना हुआ है। कितने तारीख को बताई? 11 तारीख को। बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट आपने जल्दी से ले लिया कॉर्पोरेशन से 15 जनवरी को। तो अब बताइए बच्चा कब जन्मा था? आंसर मिल ही गया होगा, कंपनी 11 जनवरी से मानी जाएगी। The date mention in the certificate is important. बच्चा 15 जनवरी को आया, कई लोग सर्टिफिकेट देरी से लेते तो आप बच्चे का खबर ही नहीं देंगे क्या? या 15 जनवरी को जब बच्चा हो जाएगा, मतलब सर्टिफिकेट आ जाएगा, तब बोलेंगे बच्चा मेरा ये नाम आ गया सर्टिफिकेट में। अरे बच्चा आपका है, आप जानते हैं, पर बच्चा कब माना जाएगा आपका है? 11 जनवरी से ही। The year of incorporation, the date mention in the certificate is important, not the date of handover of the certificate. Understood? इस पे आया हुआ है क्वेश्चन, तो ये भी मैं आपको इसलिए करवा दिया हूं। So in the coming classes will go further. और एक चीज आपको बताना चाहूंगा मैं कि जब भी आप तैयारियां करें, रिमेंबर वन थिंग, दो तीन चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग पेन ड्राइव से और ये सबसे क्लास कर रहे हैं, when you are doing the class through pen drive और other modes, remember, just a minute, या कि आप हर दिन कम से कम दो क्लासेस, सॉरी हर डे वन क्लास किया करिए। वीक में मिनिमम थ्री क्लासेस करना चाहिए, थ्री टू फोर क्लासेस, मतलब अराउंड वन आवर फोर्टी मिनट्स वाले। और क्वेरी हो तो मुझे ऑडियो क्वेरी भेजा करिए, सर मैं आपका स्टूडेंट हूँ, मेरा नाम राहुल है, नाम तो सुना होगा, और अभी अभी मैं ये पढ़ रहा था, मेरा ये क्वेरी है, आप जब फ्री हो रिप्लाई कर दीजिएगा। तो within twenty four hours I get back to you. भूल जाऊं तो पोलाइट रिमाइंडर फिर भेज देना। तो ये आप मुझे व्हाट्सएप ऑडियो भेजा करिए या व्हाट्सएप भेजा करिए अगर क्वेरी हो। अगर कभी टेक्निकल क्वेरी हो, क्लास वास हिल जाए, तो उसमें आपको मेल करना है AMIT BACHHAWAT क्लासेस, नीचे लिखा हुआ भी आ रहा है, स्क्रॉल हो रहा है देखो स्क्रीन पर, at the rate Gmail dot com पर। सर क्लास मैंने आपसे ले ली और अमेंडमेंट्स अगर आएगा, पर अगर कोई और छोटा मोटा अमेंडमेंट आता भी है, यूजुअली दो तीन घंटे के अमेंडमेंट क्लासेस होते हैं, आराम से हो जाता है, तो कोई टेंशन नहीं है कि अगर आप एडवांस में क्लास ले लें तो भी। तो अमेंडमेंट्स जो है वो आपको हमारा एक ऐप है एडू दोस्त, उसमें फ्री रिसोर्सेज में अमेंडमेंट बोल के कुछ कोर्स क्रिएट होता है, उसमें आ जाता है। ये सब सिर्फ ध्यान रखने की चीज़ें हैं, अच्छे से नोट कर लो अगर आप ये क्लास कर रहे हैं। यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसमें पीरियोडिक अपडेट्स अलग अलग कोर्सेज के आते रहते हैं, तो उस हिसाब से आप क्वेरी पूछ सकते हैं। पक्का एवरीवन? और सेंटर आपको पता है हमारा कहाँ है, राम मंदिर कैलकाटा में एक एरिया है, एमजी मेट्रो के पास, 125 मुक्ताराम बाबू स्ट्रीट, थर्ड फ्लोर पर आइएगा या फोर्थ फ्लोर पे, दो हमारे सेंटर्स हैं, थर्ड एंड फोर्थ फ्लोर वाला। तो आप वहां पर आके भी कभी कुछ क्वेरी हो और जब ऑफिस खुली हो पूछ कर आइएगा, तो आप वहां भी मेरे से पर्सनली मिल सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। Okay, so be in touch. और जब भी क्लास करो हैप्पी मूड से खा पी के आया करो, क्लास करते करते भी खा सकते हो अगर घर पर है। एंड मेरा ये मानना है, ले आउट वंस अगेन, Full page, full page, towards me, towards me. Last and not the least, मैं ये मानना बोलना चाहता हूं that law and audit papers, आपको हमेशा लॉ जब 50-60% ओवर हो जाए तब ऑडिट की ट्यूशंस लेनी चाहिए, क्योंकि ऑडिट की पढ़ाई बिना लॉ के पढ़ाई के अधूरी है। कई लोग समझते नहीं, अब तो एग्जाम आ जाएगा, अभी से पढ़ना है। Don't do that crime. Audit छूना भी मत पहला ढाई तीन महीना, जब तक लॉ का 30-35% ओवर ना हो, 40% ओवर ना हो। ओके, अच्छा है, बल्कि एक अच्छे से पहले कवर कर लोगे फिर आगे जाओगे। लॉ का क्लास अटेंड करने के समय अलग अलग कलरफुल पेन्स आपको रखना चाहिए, उससे मार्किंग एनालिसिस बेटर होती है। पीपीटी से पढ़ाई नहीं करना चाहिए। सर आप पढ़ा रहे हैं ना, ये पहले क्लास में अटेंड करने के लिए पीपीटीज अच्छा है, रिवीजन के लिए अच्छा है, बट पढ़ाई जो है प्रॉपर जो एक्ट होता है, जो लॉ के लाइंस होते हैं वहां से पढ़ना चाहिए, बेयर एक्ट के लैंग्वेज को पढ़ते हुए, तब आपकी इंटरप्रिटेशन स्किल्स अच्छी होती है। Understood everyone? तो हम लोग टच में रहेंगे, रिवीजन क्लासेस भी आता रहेगा, और विश्वास के साथ जब पढ़ोगे ना तब अच्छा होगा। सिर्फ फ्रेंड्स का सुनकर अरे तुम बता कहाँ से पढ़ना चाहिए या मैं कैसे पढ़ूं, तो मैं भी आपका फ्रेंड हूं, मेरे और उम्र आपकी उम्र में तो ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है, मैं भी 20-21 साल का हूं, आप भी। सर क्या बोल रहे हैं, मैंने तो सुना है फेसबुक में पता लगाया 41 42 के हैं। यस, पर मैं 20-21 साल का हूं, मैं लास्ट 21 साल से स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं। My first batch was in 2001 and I am still enjoying and I will continue enjoying this. जब तक है जान मैं आपके साथ रहूंगा। Thank you.